हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं क्लास ट्वेल्थ का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि है Haloalkanes And Haloarenes. इसे प्रीवियस टॉपिक में हमने पढ़ा था कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, जिसका लिंक आप लोगों को मिल जाएगा। ठीक है, तो आज स्टार्ट करते हैं अपना नया टॉपिक जो कि है हेलो एल्केन्स और हेलो अरीन्स। ये क्लास ट्वेल्थ का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस पर sure and short questions sure आने वाला है। ठीक है, तो इसको अच्छे से हम तैयार करेंगे। स्टार्ट करते हैं। पहले हम समझेंगे कि हेलो एल्केन्स होते क्या हैं। ठीक है, हेलो एल्केन्स दो वर्ड से बच्चों मिलके बना है, हेलो और एल्केन्स। हेलो क्या होता है? हेलो होता है बच्चों हेलोजेंस, और एल्केन्स क्या होते हैं? एल्केन्स जैसे कि फॉर एग्जांपल मीथेन हो गया, प्रोपेन हो गया, ब्यूटेन हो गया, ये सब हमारे एल्केन्स हैं। जैसे कि पहला एग्जांपल आप लोग देख सकते हैं, आपके पास है प्रोपेन। प्रोपेन से हमने क्या किया, एक हाइड्रोजन रिमूव किया और एक क्लोरो ऐड कर दिया। जैसे ही आपने एक हाइड्रोजन रिमूव किया, एक क्लोरो ऐड किया, तो ये बन गया C H three, C H two, C H two, C L. मतलब कि यहाँ पे आपका एक हेलोजन भी है और एक आपकी एल्काइल चेन भी है, alkyl chain. So that means this will be a haloalkane. ये क्या है हमारा एक हेलो एल्केन है। जैसे कि एग्जांपल्स यहाँ पे दिए हुए हैं, आपके पास है C H three C L chloromethane. अब क्लोरोमीथेन कैसे बना होगा? When you add methane with C L two, या फिर हमने एक हाइड्रोजन हटाया और एक क्लोरो लगा दिया, तो हमें क्या मिल गया? हमें मिल गया क्लोरोमीथेन। इसको हम लोग चेक करते हैं। आपके पास है सी एच फोर, इसमें हमने क्या किया, एक हाइड्रोजन रिमूव किया और एक क्लोरो ऐड कर दिया, क्या बन गया? C H three C L. Similarly आपने एक हाइड्रोजन रिमूव किया होगा इसमें और एक बी आर लगा दिया, तो ये क्या बन गया? ये आपका बन गया ब्रोमोइथेन, या फिर आ, दो कार्बन है, ब्रोमोइथेन बन गया। क्लियर हुआ है सभी को? चलिए नेक्स्ट इज हेलो अरीन। अब बच्चों हेलो अरीन क्या है? हेलो है यहाँ पे, मतलब कि यहाँ पे हेलोजन तो हो गई, बात समझ रहे हैं बच्चों, हेलोजन तो हो गई, साथ में यहाँ पे अरीन, अरीन जो होता है बच्चों वो होता है बेंजीन रिंग, बेंजीन रिंग। तो यहाँ पे सभी बच्चे देख पा रहे हैं ये हमारी बेंजीन रिंग है। बेंजीन रिंग से हमने एक हाइड्रोजन हटा दिया और एक क्लोरो ऐड कर दिया, क्या बन गया? C six H five C L बन गया है C six H five C L, that means chlorobenzene. इसको क्या बोलेंगे हम? क्लोरोबेंजीन बोलेंगे। ठीक है, इसी तरह अगर आप लोगों ने फ्लोरो ऐड किया तो फ्लोरोबेंजीन, अगर आपने सी एल ऐड किया तो क्लोरोबेंजीन, अगर आपने बी आर ऐड किया तो ब्रोमोबेंजीन, और अगर आपने आई ऐड किया तो आइडोबेंजीन।
बात समझ में आ गई? चलिए हाइब्रिडाइजेशन को देख लेते हैं। बच्चों जितने भी हेलो एल्केन्स होते हैं उसमें हाइब्रिडाइजेशन sp3 होता है, जबकि आपके जो हेलोअरीन्स होते हैं इसमें हाइब्रिडाइजेशन sp2 होता है। चलिए इसको चेक करते हैं। आपके पास है C S three C L, तो C लिखा, H लिखा, C L, H, H। यहाँ पे आप लोग सिग्मा बॉन्ड जोड़ लें, एक सिग्मा, दो सिग्मा, तीन सिग्मा, चार सिग्मा। जब भी कोई कंपाउंड चार सिग्मा बॉन्ड बनाता है that means the hybridization is sp3 hybridization. Clear? Whereas in case of haloarenes the hybridization is, कितने सिग्मा यहाँ पे देखें बच्चों, एक सिग्मा, दो सिग्मा, तीन सिग्मा, जबकि ये वाला बॉन्ड पाई बॉन्ड है और पाई बॉन्ड आपको जोड़ना क्या है, सिग्मा बॉन्ड जोड़ने, तो कितने सिग्मा हुए, तीन सिग्मा। तीन सिग्मा मतलब कि sp2 hybridization. Haloalkanes को हम एल्काइल हैलाइड्स भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसे हम? इसे हम बोलते हैं एल्काइल हैलाइड्स। एल्काइल हैलाइड्स क्यों एल्काइल हैलाइड्स बोलते हैं बच्चों? क्योंकि यहाँ पे एल्काइल चेन होती है। जैसे कि आपके पास यहाँ पे चेन कौन सी है, C S three, C H two, C, C H two, तो ये क्या एक एल्काइल चेन है। वेयर एज इसे हम बोलते हैं अराइल हैलाइड्स। अराइल हैलाइड्स क्यों? क्योंकि बच्चों जिनमें बेंजीन रिंग होती है उसे हम अराइल बोलते हैं। सही बच्चों को ये बात क्लियर हो गई होगी। चलिए आते हैं बच्चों नेक्स्ट स्लाइड पे। नेक्स्ट स्लाइड है इसकी एप्लीकेशंस, मतलब हम ये चैप्टर पढ़ क्यों रहे हैं, मतलब कुछ ना कुछ तो बच्चों रूल होगा ही इसका, है ना, इस चैप्टर को पढ़ने का कोई ना कोई रोल तो होगा ही। तो इससे बच्चों बहुत ही इंपॉर्टेंट मेडिसिन्स बनाई जाती हैं। जैसे कि आप लोग पहली मेडिसिन देख पा रहे हैं, पहली मेडिसिन है क्लोरैम्फेनिकॉल, जो कि आप लोग को यहाँ कैप्सूल भी दिख रहा होगा, मार्केट में अवेलेबल होता है, ठीक है। इसका क्या यूज़ है? इसका यूज़ है टाइफॉइड फीवर को ट्रीट करने के लिए। इसको ट्रीट करने के लिए टाइफॉइड फीवर, जो कि बहुत सारे केसेस भी होते हैं, है ना, जो कि, अ, बैड वाटर, ये आपके डिफरेंट माइक्रोब्स के थ्रू, है ना, कंटेमिनेटेड फूड और कंटेमिनेटेड वाटर के थ्रू ये डिजीज़ होती है, ठीक है। तो treatment of typhoid fever is an application of haloalkane, क्योंकि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे ये कार्बन है और ये Cl और ये Cl लगा है, तो ये किस टाइप का हेलोएल्केन हुआ? ये आपका हुआ आपका एल्काइल हैलाइड्स। क्या हुआ? एल्काइल हैलाइड टाइप है। अगली, अगला है क्लोरोक्वीन। क्लोरोक्वीन आप लोगों ने बहुत सुना होगा क्लोरोक्वीन के बारे में, ठीक है। जब, अ, कोरोना आया था तो उस टाइम पे भी काफ़ी ज़्यादा एक्सपोर्ट हुआ था ये मेडिसिन। इसका क्या ट्रीटमेंट होता है? In treatment of malaria, malaria को ट्रीट करने के लिए, ठीक है। क्या स्ट्रक्चर है इसका, इसको ध्यान दें। यहाँ पे बेंजीन के साथ एक क्लोरो ग्रुप लगा हुआ है, क्लोरो ग्रुप लगा हुआ है, that means this is an aryl halide. ये क्या है? एक अराइल हैलाइड। ये आप लोग यहाँ पे इस टैबलेट को भी देख सकते हैं, chloroquine phosphate tablets which is use to treat malaria.
अगला हेलोथेन। हेलोथेन कहाँ होता है बच्चों? जब टीथ्स की सर्जरी होती है, आरसीटी वगैरह होती है, तो वहाँ पे आपके जो दांतों को सुन्न किया जाता है, तो उसके लिए एक मेडिसिन होती है जिसका नाम है halothane, which is an anaesthesia in surgery. जो डेंटिस्ट की सर्जरी होती है, डेंटिस्ट की सर्जरी, उसमें हम इस मेडिसिन को यूज़ करते हैं। अब ध्यान दें ये कैसा कंपाउंड है, C F three C C L C B R, एक तरह का हेलो एल्केन है। तो आप लोग देख पा रहे हैं बच्चों कितने इसके एप्लीकेशंस हैं जो कि आपकी डेली लाइफ में इसका आप लोग यूज़ करते हैं। That is why this chapter is most important, है ना। आ जाते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। नेक्स्ट इज क्लासिफिकेशन। अब हम क्लासिफिकेशन को चेक करेंगे क्योंकि इस पे एक नंबर या दो नंबर का क्वेश्चन आता है एग्जाम में, ठीक है। Classification of haloalkanes and haloarenes, इसको दो पार्ट में क्लासीफाई किया गया है। पहला पार्ट है compounds containing C X bond in which hybridization is sp3, जहां पे हाइब्रिडाइजेशन sp3 होगा कार्बन और हेलोजन के बॉन्ड के बीच में, ठीक है। और अगला क्लासिफिकेशन जहां कार्बन और हेलोजन के बीच में sp2 hybridisation होगा, ठीक है। दोनों पार्ट को हम एक एक करके क्लासिफाई करेंगे, ठीक है। पहला फर्स्ट इज एल्काइल हैलाइड, अभी पढ़ाया गया। एल्काइल हैलाइड क्या होता है? एल्काइल हैलाइड जिसमें एक अल्काइल चेन होती है और एक हेलोजन होता है। जैसे कि आपके पास हो गया C S three C L. अब सी एस थ्री सी एल में क्या है? एल्काइल हैलाइड। और भी एग्जांपल लिख सकते हैं। मान लो मैंने कहा कि C S three B R, C S three F, C S three I, ये सब क्या है बच्चों? एल्काइल हैलाइड्स। यहाँ हाइब्रिडेशन क्या होता है? sp3 होता है। Next allylic halides. Allylic halides क्या होते हैं बच्चों? जब भी किसी डबल बॉन्ड के नेक्स्ट कार्बन से हेलोजन लगा होता है उसे हम एलाइलिक हैलाइड्स बोलते हैं, ठीक है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे ये डबल बॉन्ड रहा, डबल बॉन्ड के नेक्स्ट कार्बन ये रहा और कार्बन से बी आर लगा हुआ है। That means this type of compound is known as allylic halides. Similarly यहाँ पे एक कंपाउंड देख रहे हैं, ये आपका डबल बॉन्ड, डबल बॉन्ड के नेक्स्ट कार्बन ये रहा और से इस कार्बन से Cl लगा हुआ है, तो इसे क्या बोलेंगे हम? एलाइलिक हैलाइड्स बोलेंगे। क्लियर हो गया। अच्छा, इसमें हाइब्रिडेशन चेक करें, ये वाला जो कार्बन है ये दो हाइड्रोजन भी बना रहा होगा, इसका मतलब कितने सिग्मा? एक दो तीन चार, चार सिग्मा मतलब कि sp3 hybridisation. बात समझ में आ गई। Next benzylic halides. Benzylic halides क्या होते हैं? जब बेंजीन से लगने वाला एक सी एच टू ग्रुप, उससे अगर कोई हेलोजन लगा होता है तो उसे हम बेंजाइलिक हैलाइड्स बोलते हैं। क्लियर हुआ? जैसे कि आप देख रहे हैं बेंजीन के बाद यहाँ पे लगा है सी एच टू ग्रुप और सी एच टू से सी एल लगा हुआ है, that means this type of halide is benzylic halides. Clear?
Now these three are sp3 hybridized. Now next moving to sp2. sp2 पे आते हैं। sp2 में पहला है विनाइलिक हैलाइड्स। विनाइलिक हैलाइड्स क्या होते हैं बच्चों? जब भी आपकी कोई कंपाउंड में डबल बॉन्ड से डायरेक्टली कोई हैलोजन लगा हो तो उसे हम विनाइलिक हैलाइड बोलते हैं। ठीक है, अब डबल बॉन्ड लगा हुआ है, इसका मतलब एक पाई बॉन्ड होगा, एक पाई बॉन्ड और तीन सिग्मा बॉन्ड, मतलब कि हाइब्रिडाइजेशन है इसका sp2 hybridization. Clear? Moving to next one, that is aryl halides. Aryl halides में क्या होता है? बेंजीन से क्या लगा होता है? डायरेक्टली Cl लगा है। कितने सिग्मा बॉन्ड? एक सिग्मा, दो सिग्मा, तीन सिग्मा, मतलब कि आपका sp2 hybridization. Clear हुआ सभी बच्चों को यहाँ पे इसका क्लासिफिकेशन? पहला है sp3, दूसरा sp2। sp3 में तीन पार्ट्स आएंगे, एल्काइल हैलाइड, एलाइलिक हैलाइड और बेंजाइलिक हैलाइड। और sp2 में एक आएगा विनाइलिक और दूसरा आएगा एराइलिक। क्लियर? अब हम बच्चों इसके कुछ क्वेश्चंस करेंगे जिससे कि क्लियर होगा कि कौन सा एलाइलिक है, कौन सा आपका बेंजाइलिक है, कौन सा एल्काइल है। बात समझ में आ गई? चलिए question number one, classify the following as alkyl, allyl, benzyl, primary, secondary, tertiary, vinyl और एराइल हैलाइड्स। ठीक है, एल्काइल सही बच्चे समझते होंगे, अभी बताया गया। मान लो आपके पास C H three C L है तो वो एल्काइल हो गया। एलाइल क्या होता है? डबल बॉन्ड के नेक्स्ट कार्बन से अगर सी एल लगाओ तो वो होता है आपका एलाइलिक। बेंजाइलिक क्या होता है? बेंजीन रिंग से लगा हो सी एच टू, उससे अगर सी एल लगाओ तो उसे कहेंगे बेंजाइलिक। विनाइलिक क्या होगा? विनाइलिक होगा जब डबल बॉन्ड से डायरेक्टली कोई हेलोजन लगाओ तो उसे विनाइलिक बोलेंगे। और एराइलिक हैलाइड्स जब आपकी बेंजीन रिंग से डायरेक्टली आपका हेलोजन लगाओ। बात समझ में आ गई? कैटेगरीज देख लें। ये तीनों जो कैटेगरीज हैं ये हैं आपकी sp3, क्या है ये? sp3 hybridized, जबकि ये दोनों हैं sp2 hybridized. Clear हो गया? चलिए पहले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, ध्यान दे। First question is C H three whole twice C H C H C H C L C H three. ठीक है, इसका हम ओपन स्ट्रक्चर बनाते हैं पहले का। A C H three whole twice मतलब कि सी एच पे क्या लगे हैं? दो मिथाइल ग्रुप लगे हैं, then C H C L and then C H three. ठीक है, अब यहाँ पे प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी क्या होता है वो भी समझ लें। प्राइमरी एल्काइल हैलाइड वो होते हैं जब मान लो आपका सी एच टू के साथ सी एल लगा हो तो प्राइमरी बोलते हैं। सेकेंडरी हैलाइड, सेकेंडरी हैलाइड्स क्या होता है? जब सी एच के साथ सी एल लगा हो तो होता है सेकेंडरी। और टर्शरी क्या होता है? जब आपका सी के साथ, जब आपका सी के साथ सी एल लगा हो तो उसे हम टर्शरी बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ चेक करें सी एच के साथ सी एल लगा हुआ है, इसका मतलब ये कौन सा हैलाइड्स है? This is secondary two degree, इसे टू डिग्री बोलते हैं, इसे वन डिग्री बोलते हैं, इसे थ्री डिग्री बोलते हैं। तो this is two degree alkyl halides.
Two degree alkyl halides. Secondary alkyl halide इसे बोलेंगे। है तो बच्चों एल्काइल हैलाइड ही, लेकिन कौन सा पार्ट है? टू डिग्री है। Next question, C H three, C H two, C H, C H three, C H, C two H five, C L, इसको भी देखते हैं। C H three, C H two, C H, bracket लगा हुआ है, इसका मतलब ये ब्रांच में जाएगा। देन आ जाता है आपका सी एच, देन ऊपर लगा हुआ है सी टू एच फाइव क्योंकि ब्रैकेट में है, देन सी एल। सही बच्चे इजीली बता सकते हैं क्योंकि सी एच से सी एल लगा हुआ है, that means this is also secondary alkyl halide, secondary alkyl halide. Next, next आप लोग का बच्चों होमवर्क है, सी एच टू के साथ आई लगा है, आप लोग चेक करेंगे कि ये कौन सा एल्काइल हैलाइड है। Next one C H three C bracket में सी एल लगा हुआ है, इसका मतलब यहाँ पे सी एल लग जाएगा और सी सी एल मतलब कि थ्री डिग्री होगा। And last one is P C L, इसको हम रब कर देते हैं। Last is P C L C six H four C H two C H C H three whole twice, इसे हम बना के दिखाते हैं आप लोगों को। तो देखें बच्चों इसका स्ट्रक्चर, पी मतलब होता क्या है? पी मतलब होता है पैरा, पी मतलब होता है पैरा। पैरा समझते हैं, आपकी जो बेंजीन रिंग है, बेंजीन रिंग में तीन पोजीशंस होती है। मान लो आपका यहाँ पे ग्रुप लगा है सी एच थ्री, तो ये पोजीशन होती है ऑर्थो, ये होती है मेटा और ये होती है पैरा। ठीक है, इसके रिस्पेक्ट में अगर वन टू पोजीशन है तो ऑर्थो, वन थ्री पोजीशन है तो मेटा और वन फोर मतलब कि one two three four five six, अगर वन टू पोजीशन है तो ऑर्थो, वन थ्री पोजीशन है तो मेटा और वन फोर पोजीशन है तो पैरा। ठीक है, इतनी चीज़ आप लोग समझ के रखें। चलिए इसका स्ट्रक्चर बनाते हैं। सी सिक्स एच फोर मतलब बेंजीन रिंग, और बेंजीन पे लगा हुआ है आपका क्लोरो तो सी एल लगा दिया। बेंजीन पे लगा हुआ है C H two, C H two, then C H और सी एच से दो मिथाइल ग्रुप लगे हुए हैं। अब आप लोग चेक करें, यहाँ बेंजीन से सी एल लगा हुआ है, बेंजीन से सी एल लगा हुआ है मतलब कि ये कौन सा कौन सा हैलाइड है, दिस इज अराइल हैलाइड। ये कौन सा हैलाइड है, अराइल हैलाइड। क्लियर है? एक क्वेश्चन और दे देते हैं, जैसे कि मैंने बोला बेटा ये कौन सा अल्काइल हैलाइड है, सी एल, और अगला है आपका सी एल, कौन सा अल्काइल हैलाइड है या कौन सा आपका इन सब में कौन सा होगा। तो बच्चों यहाँ चेक करें, डबल बॉन्ड के नेक्स्ट कार्बन से सी एल लगा हुआ है, that means this one is, this one is your allylic halide.
Allylic halide, whereas this one is, ये डबल बॉन्ड से डायरेक्टली लगा हुआ है, डायरेक्टली लगा हुआ है, इसका मतलब ये क्या होगा, ये होगा बच्चों आपका, अ, ये होगा विनाइलिक हैलाइड, विनाइलिक हैलाइड। क्लियर है सभी को? ठीक है, तो इससे बच्चों एक से दो नंबर का ये क्वेश्चन आ सकता है, तो इसको ध्यान से क्लियर कर लें। ठीक है, आ जाते हैं बच्चों नेक्स्ट स्लाइड पे। Next slide is nature of C X bond. C X bond का नेचर कैसा होता है, ठीक है, तो ध्यान देंगे इसमें। Nature of C X bond, यहाँ पे हम बॉन्डिंग पढ़ रहे हैं कार्बन और हेलोजन की, ठीक। तो अगर आपके पास है C S three C L, C S three C L, अच्छा क्लोरीन जो है वो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव मतलब कि इलेक्ट्रॉन को पुल करने की टेंडेंसी, ठीक है। तो ये कार्बन सी एस थ्री से कहता है कि हमें इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो सी एस थ्री क्या करेगा, इसको इलेक्ट्रॉन्स डोनेट करेगा। तो डोनेट करेगा तो इसके पास यहाँ पे बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये क्या करता है, अपना इलेक्ट्रॉन तो लेता है, साथ में इसका इलेक्ट्रॉन भी अपनी तरफ पुल कर लेता है। अब पुल करेगा तो होगा क्या, इसके ऊपर बेटा चार्ज आ जाएगा डेल्टा नेगेटिव, इसके ऊपर आ जाएगा charge delta positive. That means this bond is polarised, this bond is polarised, ठीक है। ये बॉन्ड कैसा हो जाता है, पोलराइज्ड हो जाता है। तभी कहते हैं कि Cl क्या होगा, निकलने की टेंडेंसी ज़्यादा होती है इसकी, क्योंकि ये ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ पुल करता है। अब इसमें बच्चों तीन कैटेगरी आती हैं और इसमें जनरली आपका असर्शन रीजन क्वेश्चन बनेगा या फिर वन मार्कर क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। पहला क्वेश्चन, पहला जो पार्ट है ये पूछ रहा है बॉन्ड लेंथ के बारे में। बॉन्ड लेंथ का क्या फ़र्क पड़ता है इसमें, तो देखें आप लोग अगर चेक करें कि C S three F, C S three C L और C S three B R और सी एस थ्री आई, सबसे ज़्यादा बॉन्ड लेंथ किसकी होगी, किस एल्काइल हैलाइड की बॉन्ड लेंथ सबसे ज़्यादा होगी। तो ध्यान दें बच्चों, as we move down the group, आप जानते हैं कि फ्लोरीन से क्लोरीन से ब्रोमीन से आयोडीन की तरफ जाने पे बॉन्ड साइज या फिर एटॉमिक साइज बढ़ता है। एटॉमिक साइज बढ़ेगा तो बच्चों बॉन्ड लेंथ भी बढ़ेगी, तो बॉन्ड लेंथ बढ़ेगी तो हम कहेंगे कि C S three I has largest bond length whereas C S three F has weakest या फिर स्मॉल बॉन्ड लेंथ। बस समझ में आ गई। अब आप लोग यहाँ से वैल्यू से भी चेक करते हैं। Bond length C S three F की one thirty nine picometre, C S three C L की one seventy eight picometre, C S three B R की one ninety three picometre, whereas C S three I has two hundred fourteen picometre. इसका मतलब बॉन्ड लेंथ बढ़ रही है। बॉन्ड लेंथ क्यों बढ़ रही है? क्योंकि यहाँ पे इसका एटॉमिक साइज बढ़ रहा है। आयोडीन का एटॉमिक साइज बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए बॉन्ड लेंथ भी बड़ी होती है। क्लियर हो गया? नहीं क्लियर होता एक फिगर दिखाते हैं आप लोगों को। मान लो ये आपका है फ्लोरीन, ये कार्बन का बॉन्ड है, ये आपका फ्लोरीन है, ठीक है, और अगला यही मिथाइल तो अगला सेम ही रहेगा, लेकिन क्लोरीन का साइज बढ़ जाएगा, ठीक। ये मिथाइल और ये ब्रोमीन का साइज और बड़ा हो गया, ये मिथाइल और आयोडीन का साइज और बड़ा हो गया। अब बॉन्ड लेंथ चेक करें, ये बॉन्ड लेंथ होता है, सेंटर को मिला दो, ये बॉन्ड लेंथ, यहाँ पे इसको मिला दिया आपने, ये बॉन्ड लेंथ, अगली आपने इसको मिला दिया, ये बॉन्ड लेंथ, यहाँ से सेंटर इसको मिला दिया। अब बॉन्ड लेंथ कहाँ सबसे ज़्यादा बड़ी है? लास्ट में बड़ी है सबसे ज़्यादा। दैट मीन्स साइज बढ़ने पे बॉन्ड लेंथ भी इंक्रीज होती है। क्लियर हो गया। नेक्स्ट है बॉन्ड डिसोसिएशन इंथैल्पी। अब बेटा ये क्या है? बॉन्ड डिसोसिएशन, डिसोसिएशन मतलब होता है ब्रेकिंग, इंथैल्पी मतलब होता है एनर्जी, कितनी एनर्जी लगेगी इस बॉन्ड को तोड़ने में। तो आप लोग सभी बच्चे जानते होंगे कि अगर बॉन्ड लेंथ बड़ी है, मान लो मेरे पास ये मार्कर है और मैं इसको ब्रेक करूं तो ये इजीली ब्रेक हो जाएगा, क्योंकि बॉन्ड लेंथ अगर बड़ी होती है तो बॉन्ड को इजीली ब्रेक किया जा सकता है। लेकिन बॉन्ड लेंथ अगर छोटी है, अगर मान लो आपका पेन का साइज इतना बड़ा है तो इसको तोड़ने में आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा, ठीक है। तो प्रॉब्लम होगा, इसका मतलब कि बॉन्ड लेंथ के बढ़ने पे बॉन्ड डिसोसिएशन इंथैल्पी क्या होती है बच्चों, डिक्रीज करती है। तो आप लोग चेक कर सकते हैं, बॉन्ड लेंथ सबसे छोटी ये वाली थी तो इसके लिए एनर्जी सबसे ज़्यादा लगेगी, दैट इज 452 किलो जूल पर मोल। जबकि ऊपर से नीचे जाने पर देखो बॉन्ड डिसोसिएशन इंथैल्पी क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। That means this decrement is due to increase in bond length. ये क्वेश्चन आएगा, क्वेश्चन पूछा जाएगा कि आप इसको अरेंज करिए, arrange these haloalkanes in order of increasing bond dissociation enthalpy. तो आप लोग यही कॉन्सेप्ट लगाएंगे कि बॉन्ड लेंथ बढ़ने पे बॉन्ड डिसोसिएशन इंथैल्पी डिक्रीज करता है। क्लियर हो गया सभी को? चलिए next is dipole moment. Dipole moment की बात करें तो डाइपोल मोमेंट को डिनोट किया जाता है म्यू से। It is a vector quantity और ये होता है it is a product of charge that is Q into D, that is distance between those charges. ठीक है, dipole moment is directly proportional to, dipole moment is also directly proportional to electronegativity difference. जितना ज़्यादा बच्चों इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस होगा डाइपोल मोमेंट उतना ज़्यादा होगा, ठीक। और डाइपोल मोमेंट का फॉर्मूला क्या होता है, mu, mu is equal to Q into D. अब ध्यान दे, फ्लोरीन सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव, क्लोरीन उससे कम, ब्रोमीन उससे कम और आयोडीन सबसे कम। इसका मतलब डाइपोल मोमेंट किसका सबसे ज़्यादा होना चाहिए, सी एच थ्री एफ का ज़्यादा, मतलब ये ऑर्डर बनना चाहिए, C H three F is greater than C H three C L greater than C H three B R greater than C H three I. ये ऑर्डर बनना चाहिए। क्यों बनना चाहिए? क्योंकि फ्लोरीन बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव, हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव, ठीक है। लेकिन ऑर्डर चेक करें, सी एच थ्री एफ का डाइपोल मोमेंट है 1.847, जबकि सी एल का है 1.860, मतलब कि फ्लोरीन से ज़्यादा तो बच्चों क्लोरीन का है। ऐसा क्यों हो गया? ये ऑर्डर उल्टा हो गया। C H three C L का उससे ज़्यादा होता है किससे, सी एच थ्री एफ से, फिर होता है सी एच थ्री बी आर का, फिर होता है सी एच थ्री आई का, ठीक है। अब ऐसा क्यों होता है? क्योंकि बच्चों जो डाइपोल मोमेंट है वो डिपेंड करता है चार्ज और डिस्टेंस के बीच में। तो डिस्टेंस की बात करें तो सी एच थ्री एफ की जो डिस्टेंस है वो छोटी है, कम है, ठीक है, जबकि सी एच थ्री सी एल की डिस्टेंस ज़्यादा है। तो अगर एज अ प्रोडक्ट हम लेते हैं तभी सी एच थ्री सी एल की सी एच थ्री एफ से ज़्यादा निकल जाती है, क्योंकि यहाँ पे बात सिर्फ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की भी नहीं हो रही है, यहाँ पे बात बॉन्ड लेंथ मतलब कि डिस्टेंस बिटवीन टू चार्जेस की भी हो रही है। सो एज अ होल अगर हम लेते हैं तो यहाँ पे सी एच थ्री सी एल की ज़्यादा निकलती है सी एच थ्री एफ से। तो ये तीन पॉइंट्स जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिसमें डायपोल मोमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से आप लोग देख लेना, ठीक है। Now moving to next is the preparation methods of haloalkanes. अब बच्चों हम हेलो एल्केन्स को प्रिपेयर करना सीखेंगे। इसे भी एक क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट आता है, ठीक है, इसकी प्रिपरेशन से रिलेटेड, ठीक है। तो एक एक करके हम हर पॉइंट को क्लियर करेंगे। हेलो एल्केन्स को बच्चों पहले हम प्रिपेयर करेंगे अल्कोहल से। अल्कोहल से हम कैसे इसे बना सकते हैं, तो देखो आर ओ एच की रिएक्शन हमने एच एक्स के साथ की in presence of Z N C L two, it will form R X plus H two O, ठीक है। अब इसको चेक करना, आपके पास है आर ओ एच, ठीक है, और यहाँ पे है एच एक्स। अब यहाँ से क्या करो, यहाँ से आप वाटर निकाल दो, ऐसे एच ओ एच निकाल दिया, एच ओ एच निकाल दिया तो बना क्या आर और एक्स आपस में जुड़ गए, तो ये बन गया आर एक्स और एच टू ओ। ईजी है बच्चों, है ना। ये जो आप रिएजेंट देख रहे हो Z N C L two और एच एक्स, इसे हम कहते हैं Lucas reagent, that is Z N C L two plus concentrated H C L is known as Lucas reagent. एक क्वेश्चन इसे आता है बच्चों, ल्यूकास रिएजेंट। ल्यूकास रिएजेंट का एक यूज बहुत है कि ये डिफ्रेंशिएट करता है या फिर डिस्टिंग्विश करता है, distinguish between primary, secondary and tertiary alcohol. Primary, secondary और टर्शरी अल्कोहल को ये बहुत इजीली डिस्टिंग्विश कर देता है। कैसे बच्चों, मान लो आपके पास तीन टेस्ट ट्यूब है और इसमें आपके पास है वन डिग्री, ये है टू डिग्री, ये है थ्री डिग्री अल्कोहल, ठीक है। आपने तीनों में क्या किया, ल्यूकास रिएजेंट ऐड कर दिया, ल्यूकास रिएजेंट, ल्यूकास रिएजेंट। तो ल्यूकास रिएजेंट जब टर्शरी अल्कोहल में आप लोग पुटअप करोगे तो यहाँ पे इमीडिएट टर्बिडिटी आ जाएगी, इमीडिएट टर्बिडिटी, ठीक है, तुरंत आपका सॉल्यूशन टर्बिड हो जाएगा। जबकि आप अगर सेकेंडरी अल्कोहल में डालोगे इसे तो ये आ जाएगा फाइव मिनट्स में टर्बिडिटी आएगी इसकी। कितने टाइम बाद आएगी, पाँच मिनट बाद। जबकि यहाँ पे टर्बिडिटी बेटा कोई चांस नहीं है, no turbidity. So you can distinguish primary, secondary and tertiary alcohol by using Lucas reagent. Lucas reagent is concentrated HCl and ZnCl2 and it is used to distinguish 1 degree, 2 degree and 3 degree alcohol. Clear है? चलिए नेक्स्ट आते हैं हम लोग अपनी अगली प्रिपरेशन पे, जो कि है रिएक्शन विद PCl5 या फिर PBr3, ठीक है, इसे हम प्रिपेयर कर सकते हैं। चलिए देखते हैं इसे। ROH की रिएक्शन जब हम PCl3 के साथ करेंगे या PX3, PX3 बच्चों यहाँ पे कोई भी हेलोजन हो सकता है, ठीक है, बस यहाँ पे ब्रोमीन क्लोरीन ही लेना, तो ये बन जाएगा थ्री आर एक्स, मतलब तीन मोल्स आर एक्स के प्लस यहाँ पे S three P O three as a by product मिल जाएगा, ठीक है। ये हमारे क्या है, बाई प्रोडक्ट्स हैं। सिमिलरली आप पी सी एल फाइव के साथ रिएक्शन करोगे तो फिर से क्या होगा, ओ एच यहाँ से रिमूव होगा और लग जाएगा सी एल और बाई प्रोडक्ट मिलेगा P O C L three plus S C L. Clear. Next R O H की रिएक्शन हम red phosphorus in presence of X two, X two यहाँ पे क्या है, बी आर टू या फिर आई टू है। ये एक्चुअली, अ, फॉस्फोरस जो है बी आर टू के साथ रिएक्ट करता है और बनाता है पी बी आर थ्री और रिएक्शन करके बना देता है आर एक्स। आर एक्स मतलब कि आर बी आर बना देगा, ठीक है। बच्चों ये जो आपकी मेथड्स हैं जो कि आप लोगों ने ऊपर देखे, इसमें आपके प्योर प्रोडक्ट्स नहीं मिलते, प्योर प्रोडक्ट्स नहीं मिलते, ठीक है, बाई प्रोडक्ट साथ में मिल रहे हैं। लेकिन जो सबसे अच्छा मेथड है, the preferred method which is used to prepare alkyl halides is your reaction with thionyl chloride and that is SOCl2. When you treat alcohol with thionyl chloride, it will form alkyl halide and the byproducts are sulfur dioxide and HCl, which are escapable gases, जो कि एस्केप कर जाते हैं, तो आपको प्रोडक्ट जो मिलेगा वो प्योर मिलेगा, दैट इज अल्काइल हैलाइड। तो हम कहते हैं कि यहाँ पे एस्केपेबल प्रोडक्ट हो गए, that means pure alkyl halides can be prepared. यहाँ से हम प्योर अल्काइल हैलाइड बना सकते हैं। क्लियर? नाउ तो यहाँ से हमने क्या सीखा, there are different methods of haloalkanes. पहला था ल्यूकास रिएजेंट, ठीक है, जिसका यूज है प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी अल्कोहल्स को डिस्टिंग्विश करना। दूसरा था पी एक्स थ्री, तीसरा था पी सी एल फाइव, और तीसरा थर्ड था बेटा रेड फॉस्फोरस और एक्स टू के साथ। और सबसे अच्छा मेथड जो है इसमें वो है लास्ट मेथड, जिसे आप स्टार मार्क कर दें, एग्जाम में पूछा जाएगा which method is most preferred method for preparation of alkyl halide, and you will tell that reaction with thionyl chloride. Now moving with the next preparation is from alkenes. अब हम बच्चों एल्कीन्स के साथ इसकी प्रिपरेशन करेंगे। एल्कीन्स के साथ प्रिपेयर करने के लिए आपको ज़रूरत होगा यहाँ पे एच सी एल का, ठीक है, जो कि अटैक करेगा। तो इसको सबसे पहले इजीली समझते हैं। देखो अगर आपके पास है C H three C H double bond C H two और हमने इसकी रिएक्शन कराई है एच बी आर के साथ या फिर एच सी एल के साथ भी, तो यहाँ पे लगाया जाएगा मार्कोनिकॉफ रूल।
Markovnikov rule. Markovnikov rule क्या कहता है? Markovnikov rule states that negative part of your HBr is attached to that carbon which has less number of hydrogen atoms. जिस कार्बन पे नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम कम होते हैं उसी के ऊपर आप नेगेटिव पार्ट लगा दें। जैसे कि यहाँ पे HBr देख रहे हैं, HBr में नेगेटिव पार्ट क्या है? Br माइनस है, तो Br माइनस किस कार्बन पे लगाओगे? अब ध्यान दो बच्चों, यहाँ पर आपके पास है C H double bond C H two, किसके ऊपर हाइड्रोजन कम है? इस कार्बन के ऊपर हाइड्रोजन कम है, तो प्रोडक्ट कहाँ बनेगा? प्रोडक्ट बनेगा C H three C H B R C H three, जो कि आप लोग देख भी सकते हैं। इस क्वेश्चन में टू मिथाइल प्रोपीन में डबल बॉन्ड है बच्चों, ये वाला, this is your double bond. तो आपका Cl जो कि Cl नेगेटिव है वो कहाँ लगेगा? वो Cl लगेगा इस कार्बन के ऊपर, क्योंकि इसके ऊपर कोई भी हाइड्रोजन नहीं है। तो जहाँ पे हाइड्रोजन कम होते हैं उसी पे आपको Cl लगा देना। तो ध्यान दें, C के साथ यहाँ पे Cl लगा दिया गया और जो प्रोडक्ट बना है वो है two chloro two methyl propane. इसका जो मेन रीज़न वो है कि बच्चों जो मेन स्टेबल कार्बोकटायन बनता है वही आप लोग को स्टेबल प्रोडक्ट बनाएगा। जैसे कि आप लोग चेक करें कि आपको अगर यहाँ पे हमारे पास फिर से हमने प्रोपीन ले लिया है C H three C H double bond C H two, अगर आप यहाँ पे डबल बॉन्ड को शिफ्ट करें इस तरफ तो इसके ऊपर कौन सा चार्ज आ जाएगा? इसके ऊपर चार्ज आएगा positive C H three C H plus C H two minus, और अगर बॉन्ड को आप शिफ्ट इस तरफ करें तो इसके ऊपर आ जाएगा positive, that means C H three C H minus C H two plus. कौन सा आपका कार्बोकैटायन ज़्यादा स्टेबल है? कार्बोकैटायन स्टेबिलिटी होती है three degree greater than two degree greater than one degree. तो स्टेबल कार्बोकैटायन ये है, secondary carbocation two degree carbocation which is more stable, जो कि ज़्यादा स्टेबल है, इसीलिए आपका जो सी एल माइनस होता है वो इस सी एच के साथ लग जाता है। तो ये इसका मेन कॉन्सेप्ट है कि आप सी एल को उस साइड पे क्यों ही लगा रहे हो, because that carbocation is stable carbocation. Is that clear to all of you? Now देखें यहाँ पे सी एल माइनस को जो है अगर यहाँ पे लगाया गया तो ये फॉर्म नहीं होता। क्यों? क्योंकि ये वाला जो स्टेबल है, जो आपका कार्बोकैटायन है वो वन डिग्री है, विच इज नॉट स्टेबल. अब इसी का ऑपोजिट बच्चों, एंटी मार्कोनिकॉफ, अगर एच बी आर को आप ऐड करें इन प्रेजेंस ऑफ पेरोक्साइड तो रिएक्शन फ्री रेडिकल के थ्रू होती है, और फ्री रेडिकल के थ्रू होती है तो आपका जो प्रोडक्ट बनेगा इसका ऑपोजिट बनेगा, मार्कोनिकॉफ का ऑपोजिट बनेगा, मतलब कि एंटी मार्कोनिकॉफ रूल। तो addition of H B R in presence of peroxides, अगर आपको पेरोक्साइड्स दिया गया तो आप क्या बनाएंगे, एंटी मार्कोनिकॉफ प्रोडक्ट बनाएंगे। जैसे कि आप लोग एग्जांपल में देख पा रहे हैं, प्रोपीन की रिएक्शन हमने की है H B R in presence of peroxide, तो बी आर कहाँ लगेगा बच्चों? बी आर जो है वो लगेगा In presence of peroxide इस कार्बन पे, ठीक है, जिस पे ज़्यादा नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम्स होते हैं। और अगर परऑक्साइड नहीं होगा, नो परऑक्साइड, तो बी आर वहाँ लगेगा जहाँ पे हाइड्रोजन एटम कम होते हैं। तो इसको लिख लेते हैं बच्चों, B R minus in presence of peroxide, of peroxide will add on that carbon which has, which has more number of hydrogen atoms, जिसके पास नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम ज़्यादा होते हैं in presence of peroxide. Clear हो गया। और अगर परऑक्साइड नहीं होगा तो वही मार्कोनिकॉफ रूल, जिसके ऊपर कम हाइड्रोजन होते हैं उसके ऊपर लगा देंगे। नाउ नेक्स्ट, अब बच्चों हम कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं, क्योंकि क्वेश्चंस करेंगे तभी तो आप लोगों का टॉपिक क्लियर होगा, है ना। पहला क्वेश्चन, बेंजीन के साथ लगा हुआ है C H double bond C H two, इसकी रिएक्शन कराई गई है एच बी आर के साथ, कोई परऑक्साइड नहीं लगा हुआ है। इसका मतलब आप लोग समझ जाएं कौन सा रूल लगेगा, मार्कोनिकॉफ रूल। मार्कोनिकॉफ रूल क्या कहता है कि इसका जो नेगेटिव पार्ट है वो उस कार्बन पे लगेगा जिस पे हाइड्रोजन कम होते हैं। अब डबल बॉन्ड बच्चों यही आप लोग देख पा रहे हैं, इस कार्बन पे एक हाइड्रोजन है, इस कार्बन पे दो हाइड्रोजन है, तो किस पे लगाएंगे, इस पे लगाएंगे। तो प्रोडक्ट क्या बनेगा, ये बनी बेंजीन रिंग, यहाँ पे लगा हुआ है सी एच और सी एच पे सिर्फ एक ही हाइड्रोजन था तो यहीं लगा दें आप बी आर, और यहाँ पे आगे लग जाएगा, क्योंकि ये डबल बॉन्ड हटेगा, डबल बॉन्ड तो यहाँ पे सी एच टू है और ये एच प्लस किसके पास जाएगा, इसके पास जाएगा, तो बन जाएगा सी एच थ्री। क्लियर हो गया, समझ में आ गया बच्चों, ठीक है। अच्छा, ये किस टाइप का एल्काइल हैलाइड है, एल्काइल है कि एराइल है, बताइए। ध्यान दिया था, हमने बोला था एराइल हैलाइड्स थे, बेंजाइलिक हैलाइड्स थे, तो ध्यान दो बेंजीन के ऊपर सी एच के साथ बी आर लगा है, तो ये है बच्चों बेंजाइलिक हैलाइड। क्या है, बेंजाइलिक हैलाइड। और बेंजाइलिक हैलाइड में भी सी एच के साथ बी आर, मतलब सेकेंडरी बेंजाइलिक हैलाइड। कौन सा है ये, सेकेंडरी बेंजाइलिक हैलाइड। बेंजाइलिक हैलाइड क्या थे, भूल गए बच्चे। बेंजीन के ऊपर लगा है सी एच टू, फिर लगा है कोई भी हेलोजन, तो उसे बेंजाइलिक हैलाइड्स बोलते हैं। ये भी आपका वैसा ही है, सी एच के साथ बी आर लग गया है बस। सी एच टू के साथ सी एल होता तो प्राइमरी बोलते, अगर सी एच के साथ बी आर लगा या सी एल लगा है तो सेकेंडरी बोलेंगे। क्लियर हो गया। चलिए सेकंड क्वेश्चन आपके पास है ब्यूटीन, ब्यूटीन की रिएक्शन की है एच सी एल के साथ, कौन सा इफेक्ट होगा, मार्कोनिकॉफ रूल। सी एल कहाँ लगेगा, जिसके ऊपर हाइड्रोजन कम होंगे, किसके ऊपर कम है, इसके ऊपर कि इसके ऊपर, बताएं, इसके ऊपर कम है तो बच्चों इसी पे सी एल लगा दो, बहुत आसान है। C H three C H two C H, यहाँ पे लग जाएगा सी एल और आगे लग जाएगा सी एच थ्री।
बात समझ में आ गई। Next question, H B R in presence of peroxide. अब यहाँ पे परऑक्साइड दिया हुआ है, that means peroxide will leads to anti Markovnikov rule. और एंटी मार्कोनिकॉफ क्या कहेगा, बी आर माइनस लगेगा सी एच टू के साथ। बना दे प्रोडक्ट, बेंजीन बनाया, बेंजीन के साथ लगा दिया है C H two, then C H, then C H two और आगे लगा दो बी आर. उल्टा हो गया बच्चों, अगर यहाँ परऑक्साइड ना होता तो इस सी एच के साथ लग जाता। नेक्स्ट फोर्थ वन इज आपके पास है cyclohexanol reacted with S O C L two. कौन सी रिएक्शन है ये बच्चों? थायोनिल क्लोराइड प्रेफर्ड मेथड क्या होता है, ध्यान था, रिएक्शन ये कराई गई थी, R O H plus S O C L two क्या बनाता है, ये बनाता है आर सी एल और दो एस्केपेबल गैसेस थी एस ओ टू और एस सी एल। तो आर ओ एच कन्वर्ट हो गया आर सी एल में। सिमिलरली वही करना है, ये आर ग्रुप हो गया, आर ओ एच था तो यहाँ पे क्या लगा दो, सी एल लगा दो और एस ओ टू और एस सी एल। बात समझ में आ गई। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे आपके पास अगला सवाल ये आ रहा है कि आपके पास यहाँ पे ये एक रिंग बनी है, डबल बॉन्ड है, मिथाइल ग्रुप लगा है और एच आई है। अब एच आई में नेगेटिव पार्ट है, आई माइनस, आई माइनस किस कार्बन पर लगेगा, जिस पे हाइड्रोजन कम होते हैं, तो ये कार्बन रहा, ठीक, इस पे कितने हाइड्रोजन है, डबल बॉन्ड ये वाला है बच्चों, इसको हम एक बड़ा स्ट्रक्चर इसका बनाते हैं। देखें आपके पास ये रहा रिंग और यहाँ पे एक डबल बॉन्ड और यहाँ पे लगा हुआ है एक सी एच थ्री, ठीक है। अच्छा, इस कार्बन यहाँ पे डबल बॉन्ड, एक ये कार्बन है, एक ये कार्बन है, ठीक, ये डबल बॉन्ड है, तो इस कार्बन के ऊपर कितने हाइड्रोजन है, एक बॉन्ड ये बनाया, दो बॉन्ड, तीन बॉन्ड, एक हाइड्रोजन है, इसके ऊपर देखो एक बॉन्ड, दो बॉन्ड, तीन, चार बॉन्ड, मतलब कोई भी हाइड्रोजन नहीं है, तो इसका मतलब आपका आई कहाँ लगेगा, यहीं लग जाएगा। तो यहाँ पे आई इस तरह से लगा दो, तो जो प्रोडक्ट बनेगा वो ये बनेगा सी एच थ्री और इसी पे आई लग जाएगा। क्वेश्चन सही बच्चों क्लियर हो गए सारे के सारे। इसमें से बच्चों ये क्वेश्चन ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में एक ना एक क्वेश्चन जरूर आएगा इस, ठीक है। चले आ जाते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, जो कि है प्रिपरेशन फ्रॉम एल्केन्स। अब हम बच्चों एल्केन से प्रिपेयर करेंगे आपका हेलो एल्केन्स। दे देखो यहाँ पे कंपाउंड है C S three C S three, इसकी रिएक्शन की गई है बी आर टू के साथ इन प्रेजेंस ऑफ हीट और लाइट, तो यह बना देगा C S three C H two B R. करना क्या है, देखो आपके पास है C H three C H two सी एच ये है थ्री और इसकी रिएक्शन की गई बी आर टू के साथ, तो बी आर बी आर ऐसे लगा दिया, दो बी आर है ना, बी आर टू। तो करना क्या है, यहाँ से एच बी आर इस तरह से रिमूव कर दो। एच बी आर रिमूव करोगे तो बनेगा क्या, C H three C H two और बी आर, जो कि आप लोग यहाँ देख सकते हैं। तो इस तरह से भी हम क्या कर सकते हैं, एल्काइल हैलाइड्स बना सकते हैं। Similarly C H three C H three की रिएक्शन सी एल टू के साथ करोगे तो क्या बन जाएगा, C H three C H two C L बन जाएगा। ये मेथड भी उसी तरह है, आपने लिख दिया यहाँ पे सी एच थ्री, ये आ गया आपका सी एच थ्री और ये आपका आ गया सी एल टू, दो सी एल टू ऐसे बना दिए, यहाँ से एच सी एल रिमूव कर दो, एच सी एल रिमूव करोगे तो बनेगा C H three C H two और सी एल, तो जो कि आप लोग प्रोडक्ट यहाँ देख सकते हैं। सिमिलरली अगर आपके पास है C H three C H three और इसकी रिएक्शन आपने कर दी एफ टू के साथ, सेम कंडीशंस, तो क्या बन जाएगा, C H three C H two F. Also when you treat C H three C H three with I two, it will form C H three C H two I plus H I, ये बन जाएगा। लेकिन बच्चों इस तरह इस टॉपिक्स मतलब जो आपका फ्लोरो इथा ये है आपका फ्लोरोइथेन है या आयोडोइथेन है, ये हम इस मेथड से नहीं बनाते हैं। We can not prepare this product by this method. हम एल्केन से कभी भी एल्काइल फ्लोराइड्स या एल्काइल आयोडाइड्स नहीं बना सकते। क्यों? क्योंकि बच्चों फ्लोरीन बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होता है। रिएक्टिविटी की बात करें तो F two is most reactive then as compare to bromine, chlorine, then bromine and then iodine. ये रिएक्शन बच्चों इतनी ज़्यादा एक्सोथर्मिक होती है, इतनी ज़्यादा एक्सोथर्मिक होती है कि अगर मान लो आप इसने इसको बनाने चले, आप लोग नहीं मानोगे, कहोगे नहीं सर हम बना के रहेंगे, तो बनाने चलोगे तो आपका जो बीकर है वो ब्रेक कर जाएगा, ब्लास्ट हो जाएगा। इतना ज़्यादा रिएक्टिव होती है, इतनी ज़्यादा ही एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है। That is why we can not prepare alkyl fluorides by this method, that is from alkanes by using F2, because F2 is most reactive. Clear? Now हम आयोडाइड क्यों नहीं बना सकते? आयोडाइड तो उतना ज़्यादा रिएक्टिव भी नहीं है, है ना। आयोडाइड कहाँ उतना रिएक्टिव बेटा, सबसे ज़्यादा रिएक्टिव तो फ्लोरीन था। जब क्लोरीन बना सकते हैं, ब्रोमीन बना, तो आयोडीन क्यों नहीं बना सकते? आयोडीन इसलिए नहीं बना सकते क्योंकि ये रिएक्शन होती है रिवर्सिबल। क्या होती है? रिवर्सिबल। रिवर्सिबल मतलब कि जितना आप लोग इसको बनाओगे उतना ये वापस फिर से रिएक्टेंट बना देगा। ऐसा क्यों? क्योंकि एच आई क्या होता है, बहुत ही एक अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट होता है। H I is a good reducing agent.
रिड्यूसिंग एजेंट क्या करता है, जो भी आपका ये प्रोडक्ट बन के तैयार हुआ है इसको वापस इसी में भेज देगा। जब इसमें भेज देगा तो फ़ायदा क्या हुआ, जितना बना रहे हो उतना वापस जा रहा है, क्या फ़ायदा हुआ बनाने का। That is why we also do not prefer this reaction. तो इसका मतलब अगर बनाना है तो कोई ना कोई अल्टरनेटिव मेथड जरूर लाना पड़ेगा, और वो अल्टरनेटिव मेथड होगा जो कि इंपॉर्टेंट है, स्वार्ट्स रिएक्शन और फिंकलस्टीन रिएक्शन। चलिए देखते हैं उसे। नेक्स्ट रिएक्शन जो है वो है स्वार्ट्स रिएक्शन, जो कोई यूज होता है फॉर एल्काइल फ्लोराइड्स। जैसे देखें यहाँ पे C H three B R हम बना सकते हैं, कैसे बना सकते हैं, सी एच फोर लो और यहाँ पे बी are to लो, इन प्रेजेंस ऑफ हीट, है ना, हीट या फिर आप सनलाइट, क्या बना दोगे, सी एच थ्री बी आर तो बना सकते हैं, ये तो ईजी है। इसकी रिएक्शन आप ए जी एफ के साथ करा दो, ए जी एफ से कराओगे तो सी एच थ्री एफ और ए जी बी आर बन जाएगा। जैसे देखें C H three B R plus A G F, अब होगा क्या, यहाँ से ए जी बी आर बाहर कर दें, ए जी बी आर बाहर करोगे तो क्या होगा, सी एच थ्री एफ बन जाएगा, जो कि ये प्रोडक्ट था। Similarly C H three R X, R X यहाँ पे क्या है, आर एक्स मान लो आपका सी एच थ्री बी आर ही है, इसकी रिएक्शन एन ए आई के साथ in presence of dry acetone, dry acetone क्या बना देगा, आर आई और एन ए एक्स। एग्जाम्पल लेते हैं, C H three B R plus N A I क्या बनाएगा, एन ए बी आर बाहर कर दो, क्या बन जाएगा, सी एच थ्री आई बन जाएगा। तो यहाँ पे प्रोजेक्ट जो बना है वो है C H three I. Clear? Now class, moving to next slide and that is physical properties. अब हम बच्चों फिजिकल प्रॉपर्टीज के बारे में पढ़ेंगे हेलोएल्केन्स और हेलोअरीन्स की, ठीक है। पहली प्रॉपर्टी है melting point and boiling point. बच्चों मेल्टिंग पॉइंट और boiling point, as the carbon number atoms increases it also increases. आप देख सकते हैं यहाँ पे कार्बन एटम्स जैसे जैसे बच्चों इंक्रीज कर रहे हैं from left to right boiling point बढ़ रहा है। So as we increase the increase, uh, the number of carbon atoms, the boiling point also increases. Next is increase with increase in size of halogen atoms. बच्चों बात करें फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन की, as we move down the group the, uh, the atomic size increases. So iodine का because size बड़ा है तो हम कह सकते हैं that it increase with increase in size of halogens. Now next is effect of branching. बच्चों बॉइलिंग पॉइंट ब्रांचिंग के बढ़ने पर क्या होता है, डिक्रीज करता है। जैसे कि आप लोग देखें यहाँ पे हमारे पास है फोर कार्बन एटम्स और ब्रोमो लगा हुआ है, ये आपकी स्ट्रेट चेन है, जबकि यहाँ पे there is a branching at the second position and this one is a two bromobutane, and in this case there is a more number of branching. So as we branching increases, as Branching increases, boiling point और melting point decreases. And what is the reason? Reason is surface area. As we move from this to this, that is from left to right, the surface area decreases. Surface area के decrease होने पे होता क्या है? Boiling point decrease करता है। Clear? Now next is in case of isomeric dihaloarenes. अगर हम डाईहेलोअरीन्स के केस में आए तो ये आपकी जो पोजीशन है ये है आपकी ऑर्थो पोजीशन, लिख सकते हैं इसे ortho, that is one comma two position. This one is 1 2 3, that is meta position, and this is para position. Now para isomer of dichlorobenzene is, uh, having higher boiling point and that is 448, whereas for meta it is 446 and for para it is 453. What is the reason? Reason is the symmetry. बच्चों para dichlorobenzene is more symmetrical as compared to ortho and meta, so it fits better in the crystal lattice. और बेटा अगर better, better crystal lattice हो रहा है, that means it has higher boiling point. Clear? Now next is we will prepare the haloarenes. The haloarenes can be prepared by various methods. The first method is from hydrocarbons by electrophilic substitution. अब हम बच्चों इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन के थ्रू क्या बनाएंगे? हेलोअरीन्स बनाने वाले हैं, ठीक है। X2 यहाँ पे हमारा है हेलोजन। हेलोजन कौन सा हो सकता है? लेट से क्लोरीन हो गया, ब्रोमीन हो गया, ठीक है। Methyl group is electron donating group, ये इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है जिससे कि ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ाता है बेंजीन की, electron density at ortho and para position, para position. Electron density जब ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे बढ़ जाती है तो आपका जो, अ, हेलोजन एटम है जो कि है मान लो सी एल प्लस या फिर B R plus, that is the electrophile, this is the electrophile, will attack at that position which is having more electron density. और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कहाँ पे ज़्यादा है? एक ऑर्थो पे और पैरा पे। तो प्रोडक्ट भी देखो, ये आपका ऑर्थो पोजीशन पे प्रोडक्ट बना है और ये बना है पैरा पोजीशन में, that is ortho meta para. So first we can prepare the haloarenes by using electrophilic substitution of hydrocarbons. Next is from aromatic amines. हम एरोमेटिक अमीन्स के थ्रू भी बना सकते हैं and that reaction is Sandmeyer reaction. What is Sandmeyer reaction? When an aromatic amine is treated with sodium nitrite in presence of aqueous mineral acid and that is HX at a temperature of 0 degree centigrade, you will get benzene diazonium chloride. आपको क्या मिलेगा? बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड मिलेगा जब आप एरोमेटिक अमीन की ट्रीटमेंट करेंगे NaNO2 plus HCl के साथ, ठीक है। Now this benzene diazonium chloride is stable.
This is stable and therefore it can react with further compounds like cuprous chloride. ये जब रिएक्शन करेगा क्यूप्रस क्लोराइड के साथ तो ये वाला बॉन्ड बेटा ब्रेक करेगा और इसकी जगह लग जाएगा आपका X। X यहाँ पे क्या हो सकता है, कोई भी हेलोजन हो सकता है। लेट्स एक एग्जांपल लेते हैं, आपके पास बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड है C six H five N two plus C L minus and you have treated this with C U two C L two. अब आपका हेलोजन यहाँ पे क्या है, सी एल है, तो आपका क्या बन जाएगा, बन जाएगा क्लोरोबेंजीन, क्योंकि यहाँ से ये वाला बॉन्ड ब्रेक करेगा। अब हम बच्चों कुछ एग्जाम्पल्स इसके देखेंगे जिसके थ्रू हम इस टॉपिक को क्लियर करेंगे। देखें, ये this one is your benzene diazonium chloride, ठीक है। हमने इसकी रिएक्शन कराई है वार्म वाटर के साथ। वार्म वाटर that means यहाँ पे H plus है और क्या है, OH माइनस है। क्या करोगे, इस बॉन्ड को ब्रेक करोगे और यहाँ क्या लगा दोगे आप, OH लगा दोगे। That means you will get a phenol. Whereas in this case there is a hydrofluoric acid and in this case it is F minus which, which will attack on this carbon and, and break this bond, which results in formation of fluorobenzene. Next you have treated with Ki. Ki में क्या क्या होता है, K plus होगा और I minus होगा। I minus जाएगा और N2 को हटाएगा और खुद जाके लगेगा, तो बनेगा क्या, iodobenzene, iodobenzene. And next with CuCl2, अभी ये रिएक्शन कराई थी। What is the halogen atom, halogen atom is Cl, तो Cl जाएगा और इसे हटाएगा और बना देगा, the product will be chlorobenzene. So you can get different types of products, different compounds by using this reagent which is benzene diazonium chloride. इसकी बहुत सारी रिएक्शंस बच्चों अमीन्स में भी पढ़ने को मिलेंगी, ठीक है, जहां पे हम एक अलग तरह की रिएक्शन करेंगे, that is Gattermann reaction, ठीक है। चले now moving to next, and that is the chemical reactions of haloalkanes. This topic is most important और इसमें कोई ना कोई क्वेश्चन श्योर आने वाला है, ठीक है। केमिकल रिएक्शन ऑफ हेलोअरीन्स में हम तीन रिएक्शंस को कवर करेंगे। First is nucleophilic substitution reactions and next one is elimination reaction and third is reaction with metal. Reaction with metals में हम दो चीजें पढ़ेंगे, एक पढ़ेंगे ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के बारे में और दूसरा हम पढ़ेंगे वुड्स रिएक्शन, जो कि आपकी नेमिंग रिएक्शन में आती है, वुड्स रिएक्शन, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं हम पहली रिएक्शन से, that is nucleophilic substitution reaction. What is nucleophile? Nucleophile is the are those species which have negative charge on them, that is OH minus हो गया हमारे पास, Cl minus हो गया, तो ये सब हमारे क्या है, न्यूक्लियोफाइल्स है। न्यूक्लियोफाइल्स बच्चों और भी होते हैं जिनके पास लोन पेयर होता है, जैसे कि वाटर हो गया हमारा एक न्यूक्लियोफाइल, हमारे पास अमोनिया है वो भी एक न्यूक्लियोफाइल हो गया, हमारे पास अमीन्स हैं वो भी एक न्यूक्लियोफाइल हो गए जिनके पास क्या होता है, लोन पेयर होता है। Substitution means these nucleophiles will substitute another nucleophile, ठीक है। जैसे कि एग्जांपल देखें, आपके पास है न्यूक्लियोफाइल Nu माइनस, जो कि क्या हो सकता है, OH माइनस हो सकता है, प्लस यहाँ पे आपके पास कार्बन है, हेलोजन एटम है। कार्बन और हेलोजन एटम पोलराइज्ड होगा। पोलराइज्ड कैसे होता है? बिकॉज जो आपका हेलोजन है, मान लो मेरे पास ये C S three C L है, ठीक है। अब chlorine more electronegative, so it attracts electron towards itself, तो इसके ऊपर डेल्टा नेगेटिव, इसके ऊपर delta positive. Now this is electrophilic centre, this one is electrophilic centre and nucleophile is electron rich, electron rich nucleophile. और न्यूक्लियोफाइल कहाँ अटैक करता है? जहाँ पे न्यूक्लियो इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर होता है। OH माइनस इस पे अटैक करेगा और Cl को निकालेगा, बनेगा क्या? बनेगा यहाँ पे C, यहाँ पे हमने लगा दिया H H H और आगे लगा दिया आपका OH, बाहर क्या निकल गया? Cl माइनस. सो हुआ क्या यहाँ पे? Nucleophile attacks on this carbon and replaces this already existing Cl and therefore this reaction is known as nucleophilic substitution reactions. अब बच्चों एक हम टेबल का बताएँ दिखाएंगे जिसमें आपको डिफरेंट टाइप्स ऑफ न्यूक्लियोफाइल्स देखने को मिलेगा और वहीं पे हम एक, एक आपको टॉपिक पढ़ाएंगे जो कि होगा एम्बिडेंट न्यूक्लियोफाइल्स। इस, इस फिगर में आप देखें, टेबल में देखें तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ रिएजेंट्स दे रखे हैं, जैसे कि NaOH, इसमें न्यूक्लियोफाइल है आपका OH माइनस और बनेगा प्रोडक्ट ROH। कैसे? आपके पास RX है, मान लो आपके पास CH3X मान लो Cl है और न्यूक्लियोफाइल OH माइनस है। OH माइनस क्या करेगा? इस कार्बन पे अटैक करेगा, इस Cl को निकालेगा, क्या बन जाएगा? CH3OH, बाहर क्या आ जाएगा? Cl माइनस. तो ये रिएक्शन आपको दे रखी है RNU। RNU मतलब कि R आपके पास CH3 था और NU न्यूक्लियोफाइल है जिसने अटैक किया है, तो CH3OH। सिमिलरली H2O में ऑक्सीजन के ऊपर लोन पेयर होता है जो कि अटैक करेगा CH3Cl के ऊपर और बना देगा ROH मतलब कि alcohol. Similarly NaOR sodium alkoxide, sodium alkoxide में जो न्यूक्लियोफाइल होता है वो OR माइनस होता है, OR माइनस अटैक करेगा CH3Cl के ऊपर, बन जाएगा ROR जो कि क्या होता है? ईथर। नेक्स्ट NaI, NaI में न्यूक्लियोफाइल क्या है बच्चों? न्यूक्लियोफाइल है I minus, I minus attack on R and replaces X minus resulting in formation of alkyl iodides. अब इसमें जो रिएक्शंस एग्जाम में पूछी जाती हैं वो बेटा ये चार रिएक्शंस हैं, that is reaction with KCN, with AgCN, with KNO2 and with AgNO2। अब ध्यान से देखेंगे, KCN is an ionic compound, ये क्या है? आयोनिक कंपाउंड है। तो जब ये सॉल्यूशन में जाएगा तो ब्रेक करेगा K प्लस और CN माइनस में। CN माइनस है cyanide ion, cyanide ion attack करेंगे, CN माइनस अटैक करेगा CH3Cl पे, लेट से CH3Cl पे अटैक किया, इस कार्बन के साथ क्या करेगा? अटैक करेगा और Cl को निकालेगा, बनाएगा क्या? CH3CN बनेगा। Because it is an ionic compound and Cn minus are, uh, ions are present in the solution, therefore the compound formed will be nitrile and that is RCN.
बट AgCN, अगर यही हम रिएक्शन AgCN के साथ करा दें तो AgCN बच्चों एक कोवलेंट कंपाउंड है। क्या है? Covalent compound. And here nitrogen lone pair will attack on the carbon resulting in formation of isocyanide. तो बच्चों RNC बन जाएगा, इसका ऑपोजिट। अगर KCN अटैक करेगा तो RCN, अगर AgCN अटैक करेगा तो बनेगा RNC। नाउ अगर हम KNO2 का अटैक कराएँ तो बेटा यहाँ पे O अटैक करता है और बनता है RONO, जिसे हम बोलते हैं एल्काइल नाइट्राइट। क्या बोलते हैं? Alkyl nitrite. Whereas if you attack AgNO2 तो हमारा नाइट्रो ग्रुप अटैक करता है और बनता है RNO2, जिसका नाम है नाइट्रो एल्केन। तो ये जो चार रिएक्शन है अच्छे से याद कर लें, these are known as ambident nucleophiles, जहाँ पे कार्बन भी अटैक कर सकता है, नाइट्रोजन भी अटैक कर सकता है। अगर KCN के केस में कार्बन अटैक करेगा और आपके AgCN में नाइट्रोजन अटैक करेगा। Clear? Now moving to next one and that is mechanism, कि किस तरह से न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस होती हैं। बच्चों ये दो तरह से हो सकती हैं, या तो आपकी SN2 रिएक्शन या फिर आपकी SN1 रिएक्शन। ठीक है, सबसे पहले हम SN2 रिएक्शन को स्टार्ट करते हैं। SN2 रिएक्शन का मतलब है substitution refers to S, N refers to nucleophilic and B two refers to bimolecular. ये आपने केमिकल काइनेटिक्स में पढ़ा होगा, केमिकल काइनेटिक्स में आपने ऑर्डर पढ़ा होगा। ऑर्डर क्या था? Order is the how rate is dependent on reactants, है ना, रिएक्टेंट्स के ऊपर कैसे डिपेंड करता है। तो बाईमोलिकुलर मतलब होता है कि ये दोनों के दोनों रिएक्टेंट्स पे क्या कर रहा है, डिपेंड कर रहा है। जैसे कि पहला है आपका SN2 रिएक्शन, आप चेक करें, ये है this one is your CH3Cl, ठीक है, मिथाइल क्लोराइड, इसे हम क्या बोलेंगे, मिथाइल क्लोराइड बोलेंगे। अब OH minus is the nucleophile, ये अटैक करेगा बैक अटैक, और साइमल्टेनियसली ये इस तरह की एक इंटरमीडिएट बन जाता है। इंटरमीडिएट में as the time passes by this bond is becoming strong and this bond is becoming weak and resulting in last in the resulting in for uh, resulting in removal of this Cl minus and therefore formation of CH3OH। यहाँ हमें क्या मिल गया, CH3OH मिल गया। ठीक है, so this one is nucleophilic substitution reaction SN2 case. ठीक है, अब यहाँ पे अगर हम रेट की बात करें, रेट किस पे डिपेंड कर रहा है? Rate is directly proportional to concentration of concentration of your OH minus. हम यहाँ पे OH माइनस की कंसंट्रेशन पे भी डिपेंड कर रहे हैं और किस पे डिपेंड करेगा, CH3Cl की कंसंट्रेशन पे भी डिपेंड करेगा। ऑर्डर की बात करें तो this one is order one, order one and overall order is, overall order is two.
बिकॉज ऑर्डर क्या होता है, सम ऑफ द पावर्स, है ना। तो ऑर्डर क्या निकल के आएगा, टू, इसलिए इसे कहा गया है this one is second order kinetics. Also this is a single step mechanism, ये सिंगल स्टेप में जाती है, ठीक है। जैसे जैसे ओ एच माइनस अटैक करता है कार्बन पे, साइमल्टेनियसली सी एल माइनस रिमूव होता रहता है, सो हमें मिल जाता है प्रोडक्ट मिथेनॉल। अब एक ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, that is it, uh, occurs through inversion of configuration. Inversion का क्या मतलब है, जैसे आप लोग यहाँ अम्ब्रेला देख सकते हैं, ठीक है, मान लो आपकी विंड चल रही है, ठीक है, इस तरह से इसे चल रही है, तो अम्ब्रेला क्या हो गया बच्चों, इन्वर्ट हो गया। अब इन्वर्ट इसमें कैसे समझे, देखो Cl यहाँ पे कहाँ लगा हुआ है, राइट हैंड साइड में, कहाँ लगा है, राइट हैंड साइड में। OH माइनस ने बैक अटैक किया, ये क्या है बेटा, बैक अटैक, बैक अटैक, ठीक। अब देखो जब प्रोडक्ट बना तो रिएक्टेंट और प्रोडक्ट में क्या फर्क है, Cl माइनस राइट साइड में लगा हुआ था, अब OH माइनस कहाँ लगा हुआ है, आपके लेफ्ट हैंड साइड में। तो ओवरऑल हुआ क्या, इसका जो कॉन्फ़िगरेशन है वो इन्वर्ट हो गया। पहले था आपका राइट हैंड साइड में, इस बार कहाँ पे है, लेफ्ट हैंड साइड में। तो इसको एक अम्ब्रेला के फॉर्म में हम समझा सकते हैं कि पहले अम्ब्रेला का फॉर्म ये था, लेकिन जैसे ही विंड ने या फिर OH माइनस ने अटैक किया, अम्ब्रेला क्या हो गया, इन्वर्ट हो गया। That is why it is called as inversion of configuration. Now अब हम देखते हैं कि अप्रोच न्यूक्लियोफाइल का कैसे होता है, ठीक है। अप्रोच ऑफ न्यूक्लियोफाइल, बच्चों अगर आपके कार्बन के ऊपर बल्कि ग्रुप्स लगे हुए हैं, ठीक है, बल्कि ग्रुप्स, अ, मतलब कि जैसे कि आपके पास पहला है प्राइमरी हैलाइड, ठीक है, प्राइमरी हैलाइड क्या होता है, आपके पास है C S three, C H two, C L, ठीक है, ये आपका प्राइमरी अल्काइल हैलाइड है। सेकेंडरी अल्काइल हैलाइड क्या होता है, C S three, C H, C S three और सी एल। और टर्शरी क्या होते हैं आपका, जब ये कार्बन एटम के साथ डायरेक्टली सी एल लगा हो and this is C C L bond, ठीक है। तो प्राइमरी अल्काइल हैलाइड में देखें तो सी एस थ्री सी एल में nucleophile can easily attack because there is a less hindrance. यहाँ पे हिंड्रेंस नहीं है, छोटे छोटे ग्रुप लगे हुए हैं बस हाइड्रोजन के। लेकिन जैसे जैसे आपके ग्रुप्स बढ़ रहे हैं, देखो ये सी एस थ्री लगा हुआ है, बड़ा ग्रुप लगा हुआ है, है ना, ये हाइड्रोजन छोटा ग्रुप लगा है, छोटा ग्रुप लगा है, तो एक न्यूक्लियोफाइल की टेंडेंसी है बैक अटैक करने की। अगर ग्रुप बड़ा लगा होगा, लार्ज ग्रुप लगे होंगे, तो न्यूक्लियोफाइल इजीली अटैक नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो रिएक्टिविटी की बात करें तो प्राइमरी हैलाइड के साथ रिएक्टिविटी सबसे फास्ट होगी, then secondary and then tertiary, and this is due to bulky groups which are attach to this carbon chain, ठीक है। तो इस कार्बन चेन पे एक मिथाइल लगा हुआ है, इस कार्बन चेन पे दो बड़े-बड़े मिथाइल ग्रुप लगे हुए हैं, तो यहाँ हिंड्रेंस बहुत ज़्यादा है, जबकि यहाँ पे बेटा हिंड्रेंस क्या है, काफ़ी ज़्यादा है, तो न्यूक्लियोफाइल को अटैक करने में प्रॉब्लम होगा। इसलिए हम कहते हैं that one degree is greater than two degree greater than three degree.
अगर हम हैलाइड लीविंग ग्रुप्स के केस में बात करें तो बिकॉज बच्चों आर आई और R B R, R C L और आर आई में बॉन्ड लेंथ सबसे ज़्यादा है आर आई की, तो कौन सा क्लीवेज सबसे ज़्यादा जल्दी होगा? आपका क्लीवेज होगा जब आपका आर आई लगा होगा। मतलब कि अगर आपके पास है सी एस थ्री आई, अगला है C S three, C S three B R, third is C S three C L. पूछा जाए कि किस तीनों के तीनों तो आपके आ, ये हैं लेस बल्कि ग्रुप लगे हुए, तो सर रिएक्टिविटी सबसे फास्ट होगी। तो बच्चों जिसमें आई लगा हुआ है, आई, ये बॉन्ड जल्दी ब्रेक करेगा बिकॉज इसकी बॉन्ड लेंथ बहुत बड़ी है। क्लियर हो गया? चलो next, next is nucleophilic substitution bimolecular. ठीक है, यहाँ पे बाईमोलिकुलर नहीं होगा, यूनिमोलिकुलर होगा। ठीक है, यूनिमोलिकुलर। ठीक है, यूनिमोलिकुलर मीन्स रेट यहाँ पे डिपेंड करेगा सिर्फ एक ही सब्स्टिट्यूएंट पे, that is rate is directly proportional to concentration of C S three whole thrice C B R. ठीक है, रिएक्टिविटी की बात करें या फिर हम इसके पहले मैकेनिज्म के बारे में बात कर लेते हैं। मैकेनिज्म में होता क्या है आपके पास, अभी हमने एस एन टू में पढ़ाया था that reactivity of one degree greater than two degree greater than three degree and this is due to bulky groups. यहाँ पे क्या है, बहुत ही छोटे ग्रुप्स थे, जबकि यहाँ पे बल्की ग्रुप्स थे, बल्की ग्रुप्स थे। ठीक है, चलिए सबसे पहले हमारे पास है आपका tertiary carbon C S three C S three C B R. ठीक है, एस एन वन तो एस एन टू तो ये जाएगा नहीं, क्यों नहीं जाएगा? बिकॉज यहाँ पे बड़े बड़े ग्रुप्स लगे हुए हैं, बैक अटैक पॉसिबल नहीं है। तो इसमें जो है आपका पहला स्टेप होता है that is the slow step and the this one is the formation of carbocation. सबसे पहले इसमें स्टेप वन में फॉर्मेशन होता है कार्बोकटायन का, कार्बोकटायन का। ठीक है, कार्बोकटायन का फॉर्मेशन कैसे होगा? First, first step is there is removal of this B R. ठीक है, बी आर क्या करेगा, अपना इलेक्ट्रॉन लेकर चला जाएगा, तो कार्बन के ऊपर आ जाएगा positive charge. Now positive charge इसके ऊपर आएगा, तो C S three whole thrice C पे plus. This is three degree carbocation, this is three degree carbocation. Carbocation की स्टेबिलिटी याद है सब बच्चों को, three degree two degree one degree is the stability of carbocation. ठीक है, अब ये कार्बोकटायन बच्चों एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड है, S P two hybridised and planar. ये कैसा होता है, प्लेनर होता है। ठीक है, next step is attack of, this is the first step, next step is attack of nucleophile, nucleophile. ठीक है, अब बच्चों न्यूक्लियोफाइल का अटैक होना है। ठीक है, अच्छा प्लेनर मतलब कि इसको हम एक इस फॉर्म में समझा सकते हैं। लेट से मेरे पास एक पेपर है और ये आपका C S three whole thrice C B R है, प्लेनर मतलब इस प्लेन में, और ये आपका न्यूक्लियोफाइल है। ठीक है, अब न्यूक्लियोफाइल अटैक ऊपर से भी कर सकता है और नीचे से भी कर सकता है। ऊपर से अटैक करेगा तो एक प्रोडक्ट और नीचे से अटैक करेगा तो दूसरा प्रोडक्ट। ठीक है, तो यहाँ पे कितने प्रोडक्ट्स बन सकते हैं? यहाँ पे हमारे दो प्रोडक्ट बनेंगे, जबकि एस एन टू के केस में आपके पास सिर्फ एक ही प्रोडक्ट बनता था, and that is inversion of configuration product, ठीक है। So because this is planar, so nucleophile will attack on both the sides, so you can get two products, two products जो कि होंगे बेटा प्लस एंड अगला होगा माइनस। प्लस मतलब कि अबव द अटैक और माइनस मतलब कि बिलो द अटैक। बात समझ में आ गई है? This two products formed have, are having a mixture and this is known as a racemic mixture. तो हमें एक मिक्सचर मिलेगा जिसे हम कहते हैं रेसेमिक मिक्सचर मिला, और इस प्रोसेस को कहते हैं रेसेमाइजेशन, रेसेमाइजेशन, ठीक है। अगर हम ऑर्डर की बात करें तो ये होगा फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स, बिकॉज यहाँ पे रेट किस पे डिपेंड कर रहा है, स्लो स्टेप पे, जो कि किस पे है, C S three whole thrice C B R, मतलब कि टर्शी ब्यूटाइल ब्रोमाइड पे। बात समझ में आ गई है? चलिए नेक्स्ट टॉपिक। तो पहला हमने ये चीज़ सीख ली है कि एस एन टू और एस एन वन में क्या डिफरेंस है। एस एन वन और एस एन टू में एस एन टू जो है वो सिंगल स्टेप है, सिंगल स्टेप, जबकि एस एन वन क्या है, टू स्टेप। क्या है, टू स्टेप मैकेनिज्म। यहाँ रेट किस पे डिपेंड करेगा, on both the reactant that is the nucleophile as well as alkyl halide, जबकि यहाँ पे किस पे डिपेंड करेगा, यहाँ पे डिपेंड करेगा सिर्फ C S three that is, uh, tertiary butyl bromide पे रिएक्ट करेगा, ठीक है। This one is second order, this one is your second order kinetics, whereas this one is first order kinetics. तीसरा पॉइंट यहाँ पे ये था कि इसमें बच्चे होगा यहाँ पे, uh, inversion of configuration, and whereas in S N one case there is your racemization. Clear to all of you? No. Next is elimination reactions. Elimination reactions क्या होती है? एलिमिनेशन रिएक्शंस मींस यहाँ पे क्या होगा बच्चों, कुछ ना कुछ एलिमिनेट होगा, तभी तो इसका नाम पड़ा elimination. Elimination of what? H B R. यहाँ पे एलिमिनेशन हम करेंगे एच बी आर का, किसी की प्रेजेंस में करेंगे तो बच्चों जो रिएजेंट लिया जाता है वो लिया जाता है अल्कोहलिक के ओ एच। क्या लिया जाता है? अल्कोहलिक के ओ एच। इसको हम और भी कहते हैं बेटा डीहाइड्रोहेलोजिनेशन रिएक्शंस, डीहाइड्रोहेलोजिनेशन हेलोजिनेशन रिएक्शंस। अब ये होती क्या है, देखें, when alkyl halides, alkyl halides having beta hydrogen, beta hydrogen, beta hydrogen क्या होता है? लेट से आपके पास एक कंपाउंड है C H three C H two C L, ठीक है, कार्बन के साथ एक क्लोरो लगा हुआ है, ठीक है, तो ये हुआ हमारा अल्फा कार्बन और ये हमारा हुआ बीटा कार्बन, और बीटा कार्बन पे जो आप हाइड्रोजन्स देख रहे हैं यही होता है बेटा बीटा हाइड्रोजन। तो हम क्या करें, इसकी एक रिएक्शन करते हैं, having beta hydrogen is treated with is treated with, किसका ट्रीट करेंगे, with alcoholic KOH, alcoholic KOH, comma बनेगा क्या यहाँ पे, एल्कीन। क्या बनेगा, एल्कीन्स आर फॉर्म्ड। ठीक है, चलिए इसको एक मैकेनिज्म, एक रिएक्शन के थ्रू समझते हैं। देखिए बच्चों, आपके पास है C H three C H two C L, ठीक है। अब मैं काम करूंगा, यहाँ पे बीटा हाइड्रोजन मार्क कर देते हैं, अल्फा और ये रहा आपका बीटा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसे हम लिख देते हैं सी एच टू और एक हाइड्रोजन हमने यहाँ लिख दिया, ठीक है। सी एल को हटाएंगे, सी एल को हटाएंगे तो क्या होगा, देखो ये हमने सी एल लगा दिया, ठीक है। अब सी एल लगाया है तो देखिए यहाँ से हमने क्या रिमूव किया, एच सी एल रिमूव किया। एच सी एल रिमूव करेंगे तो क्या होगा, अल्फा और बीटा के बीच में क्या आ जाएगा, डबल बॉन्ड आ जाएगा। डबल बॉन्ड आ जाएगा तो हम लिख देंगे यहाँ पे C H two double bond C H two. तो हमारा क्या बन गया, एल्कीन क्लियर हो गया। बात समझ में आ गई है। चलिए यहाँ पे क्या करना है आपको, एच सी एल रिमूव करना है, तो एच सी एल रिमूव कर सकते हैं, कोई भी आपका हाइड्रोजन हैलाइड रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। अगला एग्जाम्पल ले लेते हैं। लेट से आपके पास है C H three C H two B R, ठीक है। क्या करेंगे, बीटा हाइड्रोजन ढूंढेंगे, ये अल्फा, ये आपका है बीटा, बीटा में हाइड्रोजन है सी एच टू और ये रहा एच, और आपने क्या किया, यहाँ से बी आर रिमूव किया और इधर लिख दिया। अब एच बी आर को हटा दें, इस तरह हटाएंगे तो क्या बन जाएगा, C H two double bond C H two. तो इसमें करना क्या है, करना यह है कि आपको बीटा हाइड्रोजन ढूंढना है, उसके बाद सीधे सीधे आपको एच बी आर निकाल देना है और अल्फा बीटा के बीच में क्या लगा देना है, डबल बॉन्ड, अल्फा और बीटा के बीच में डबल बॉन्ड लगा देना। लेकिन अगर एक से ज़्यादा आपके पास बीटा हाइड्रोजन है तब क्या होगा, चलिए उसका एक एग्जाम्पल लेते हैं और उसे समझते हैं। देखिए चलिए अगला एग्जाम्पल है आपका C H three C H two C H two C H B R और C H three, two bromopentane, this is a two bromopentane, clear. हमने रिएजेंट यहाँ पे लिया है अल्कोहलिक के ओ एच, Alcoholic KOH। अब सबसे पहला काम यह है कि आपको बीटा हाइड्रोजन ढूंढना है। सी एच के साथ बी आर लगा है तो ये अल्फा कार्बन, बीटा कार्बन आपका ये रहा, तो बीटा से लगने वाला हाइड्रोजन ये रहा। सिमिलरली यहाँ पे एक और बच्चों बीटा हाइड्रोजन है, ये आपका बीटा हाइड्रोजन है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, बीटा हाइड्रोजन को दिखाएंगे आपको, ठीक है। देखो this is C H three C H two C H, यहाँ पे मैंने लिख दिया H, then C H B R, then C H two H, ठीक है। अब यहाँ से रिमूवल किसका किसका हो सकता है, देखो रिमूवल अगर करेंगे तो एच बी आर मान लो अगर आपने ये रिमूव किया तो ये था आपका अल्फा, ये था आपका बीटा और सिमिलरली ये था बीटा। अगर ये रिमूव करेंगे तो आपका डबल बॉन्ड इसके बीच में बनेगा। अगर आपने इस तरह का ये रिमूव किया, ये एच बी आर रिमूव किया तो डबल बॉन्ड इसके बीच बनेगा। तो आपके दो प्रोडक्ट बन सकते हैं, ठीक है। कौन कौन से, C H three C H two C H double bond C H C H three, मतलब कि आपका ये पेंट टू इन, ठीक। अगला क्या बन सकता है, C H three C H two C H two C H double bond C H two, ठीक है। तो आपके यहाँ पे दो प्रोडक्ट बन सकते हैं। Which one is major product? This product is major, whereas this product is minor product. ये आपका माइनर प्रोडक्ट है। इसके लिए, इसको समझने के लिए ये मेजर प्रोडक्ट क्यों है आपको समझना पड़ेगा Saytzeff rule. Saytzeff rule, what is Saytzeff rule? Saytzeff rule says that the preferred product is that alkene. आपका प्रेफर्ड प्रोडक्ट वो एल्कीन है, preferred product is that alkene, that alkene which has, which has more number of alkyl groups, more number of alkyl groups attached to double bond, attached to double bond. अब देखें डबल बॉन्ड, डबल बॉन्ड के अलोंग अगर देखें तो कितने अल्काइल ग्रुप लगे हैं, इसमें एक ग्रुप ये लगा, एक ग्रुप ये लगा, मतलब दो अल्काइल ग्रुप लगे हुए हैं, ठीक है। अगर हम इसकी बात करें डबल बॉन्ड के अलोंग से बच्चों एक ही अल्काइल ग्रुप लगा हुआ है, तो ये रूल क्या था, preferred product is that alkene which has more number of alkyl group, जिसपे नंबर ऑफ अल्काइल ग्रुप ज़्यादा लगे हो along the double bond. So this is the elimination reaction. Here we have eliminated HBr or HCl or HI in presence of alcoholic KOH. Now moving to next type of reaction, and that is reaction of haloalkanes with metals. इसमें जो पहला है that is Grignard reagent. What is Grignard reagent? Grignard reagent is alkyl magnesium मैग्नीशियम हैलाइड्स, ये होते हैं alkyl magnesium halides. Alkyl magnesium halide मतलब कि अल्काइल मान लो आपका आर रहा, ये रहा एम जी, ये रहा एक्स। इसको सबसे पहले डिस्कवर किया था बच्चों विक्टर ग्रिग्नार्ड ने, ठीक है, विक्टर ग्रिग्नार्ड ने, जिसके लिए इनको नोबेल प्राइज भी दिया गया था, ठीक है, नोबेल प्राइज भी दिया गया, ठीक है। क्यों? बिकॉज ये पहला केस था जहाँ पे आर के ऊपर क्या होता है बेटा, नेगेटिव चार्ज होता है और एम जी के ऊपर होता है पॉजिटिव चार्ज। ये आपका ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स की कैटेगरी में आता है, जिसमें आप जनरली देखते हैं कि आर जो कि अल्काइल ग्रुप है वो एक न्यूक्लियोफाइल का काम करता है, that means which can attack on any carbon which is electrophilic, ठीक है। चलिए, ये जो आपका कंपाउंड है ये आपका है कोवलेंट टाइप, तो ये नेगेटिव है और ये इसके ऊपर पॉजिटिव है, ठीक है। अब अगर आप इसकी रिएक्शन कराएंगे आर एम जी एक्स की, मान लो कि वाटर के साथ प्लस एच टू ओ, तो क्या बनेगा, आर पे नेगेटिव है और यहाँ पे एच टू ओ पे क्या है, एच पे प्लस और ओ एच पे माइनस। नेगेटिव को पॉजिटिव के साथ जोड़ दो, क्या बन जाएगा, R H plus M G O H whole X. बस समझ आ गई। अब ये बच्चों बनता कैसे आर एम जी एक्स? ये बनता ऐसे है कि आपने अगर एल्काइल हैलाइड आर बी आर या फिर आर सी एल किस कोई भी एल्काइल ले लो, इसकी रिएक्शन मैग्नीशियम के साथ कराई, एम जी के साथ in presence of dry ether, dry ether, dry ether के साथ कराई तो बन जाता है आर एम जी एक्स। क्या बन जाएगा, R M G X. Grignard reagent can be prepared by this method. Now next is Wurtz reaction. ये एक नेम्ड रिएक्शन है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछी जाती है। What, what is Wurtz reaction? When alkyl halide that is C S three C L is treated with sodium in dry ether, sodium और ड्राई ईथर की प्रेजेंस में इसकी रिएक्शन कराई जाती है तो हमें मिलता है C S three C S three और बाहर आ जाता है बेटा एन ए सी एल, ठीक है। अब इसकी मैकेनिज्म कैसे होगी, देखो यहाँ पे इसके दो मोल्स लिए जाते हैं, तो दो मोल्स को हम ऐसे लिख सकते हैं C S three C L plus N A plus C S three C L को दूसरे को बेटा इस फॉर्म में लिख दो, और यहाँ पे करोगे क्या आप, यहाँ पे आप एन ए सी एल को रिमूव करोगे, एन ए सी एल को रिमूव करोगे तो कुछ इस तरह से एन ए सी एल रिमूव होगा और बचेगा क्या, C S three C S three. That means आपको कंपाउंड आपका मिल गया, that is ethane plus twice of N A C L. यहाँ पे हमने ट्वाइस ले लिया। So this is the Wurtz reaction. इसकी अगली टाइप आती है आपकी, next is Wurtz Fittig reaction. Wurtz Fittig reaction, ठीक है, क्या होती है वुड्स फिटिग रिएक्शन, तो देखें Wurtz Fittig reaction is when you treat, when you treat an aryl halide with sodium in presence of another comp-, another alkyl halide which is CH3Cl, तो यहाँ पे क्या होता है बच्चों, NaCl आप रिमूव करेंगे और आपको मिल जाएगा बेंजीन के साथ लगा हुआ, बेंजीन के साथ लगा हुआ CH3, जिसे हम लोग कहते हैं टॉलवीन, ठीक है, जिसे हम कहते हैं toluene. So this is Wurtz Fittig reaction, जहाँ पे आपका एक एराइल हैलाइड लिया जाता है और दूसरा एल्काइल हैलाइड लिया जाता है, ठीक है। Next is third one is, third is Fittig reaction. Fittig reaction, Fittig reaction क्या होती है? फिटिग रिएक्शन में आप, फिटिग रिएक्शन में आप दोनों के दोनों एराइल हैलाइड लेते हैं, ठीक है, दोनों के दोनों एराइल हैलाइड लेंगे। क्या होगा इसमें, आपने लिया है, अ, एराइल हैलाइड, एराइल हैलाइड की रिएक्शन आपने कराई है सोडियम के साथ in presence of another, another aryl halide, ये रहा आपका, और यहाँ से फिर से आपने क्या किया, इस Cl को रिमूव किया, ठीक है, NaCl remove होगा, रिएक्शन भी होगी बच्चों ड्राई ईथर की प्रेजेंस में, और बनेगा आपका बाईफिनाइल, ठीक है, बाईफिनाइल। तो वुर्ट्ज रिएक्शन में बनता है CH3Cl के दो मोल्स लेंगे, बनेगा ईथेन। वुर्ट्ज फिटिग में एक एराइल हैलाइड एक अल्काइल हैलाइड, बनेगा टॉलवीन, और थर्ड में दोनों के दोनों एराइल हैलाइड्स लेंगे और हमें मिलेगा बाईफिनाइल, ठीक है, नाम लिख देते हैं इसका, this is biphenyl. Next category of reaction is reactions of haloarenes. अब हम हेलोअरीन्स की कुछ रिएक्शंस पढ़ने वाले हैं। तो देखो, सबसे पहले तो बात यह है कि क्वेश्चन पूछा जाता है why aryl halides are less reactive towards nucleophilic substitution. बच्चों एल्काइल हैलाइड्स तो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन देते हैं, जैसे कि SN2 और SN1 अभी आपको पढ़ाया गया, जबकि aryl halides, aryl halides do not undergo nucleophilic substitution reactions. इसके कुछ रीजंस हैं, एक एक करके हम रीजंस को समझेंगे। Why aryl halides, aryl halides are less reactive towards nucleophilic substitution. तो देखो, पहला जो पॉइंट यहाँ पे दे रखा है that is resonance effect. Resonance effect की वजह से आपके पास है लेट से एराइल हैलाइड है क्लोरोबेंजीन, ठीक है, और न्यूक्लियोफाइल है OH माइनस। OH माइनस क्या करना चाहता है, OH माइनस यहाँ जाएगा और Cl को रिमूव करेगा और बना देगा आपका Cl remove होगा और ये बनेगा OH। यही तो होता है न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। एक न्यूक्लियोफाइल आया, CCl bond को ब्रेक किया और खुद जाके उसकी पोजीशन पे लग गया। लेकिन बच्चों ये प्रोसीजर, ये रिएक्शन होती नहीं है। क्यों नहीं होती? पहला है रेजोनेंस इफेक्ट। आप लोग सभी बच्चे जानते हैं कि क्लोरोबेंजीन में होता है रेजोनेंस, ऑक्सीजन के लोन पेयर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट करेंगे, रेजोनेंस में पार्टिसिपेट करेंगे तो इस बार यहाँ पे आ जाएगा बेटा ये नेगेटिव चार्ज, <clears throat> ये नेगेटिव चार्ज, इसमें आ जाएगा double bond, that is this is partial double bond character, partial double bond character due to resonance. अब ये बच्चों डबल बॉन्ड है, ठीक है, जबकि C S three C L, C S three C L का केस देखो तो सी एस थ्री सी एल में कार्बन और क्लोरीन के बीच में सिंगल बॉन्ड था। पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर की वजह से OH minus is not able to break this, uh, double bond and hence due to resonance this is less reactive towards nucleophilic substitution. Next is difference in hybridization. अगर आप सी एस थ्री सी एल में देखें तो यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन है एस पी थ्री, जबकि अगर आप क्लोरोबेंजीन में देखें एराइल हैलाइड में तो यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन इसका है एस पी टू। एस पी टू और एस पी थ्री में क्या फ़र्क है? एस पी थ्री में एस कैरेक्टर है 25%, जबकि एस पी टू में एस कैरेक्टर है 33%। More S character, more S character, और बच्चों ज़्यादा एस कैरेक्टर मतलब कि मोर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वजह से वो इलेक्ट्रॉन को टाइटली होल्ड करके रखेगा, होल्ड करके रखेगा तो ये इजीली ब्रेक नहीं करेगा। Next is instability of phenyl cation. अगर आपने सोचा नहीं हम एस एन वन रिएक्शन कराएंगे, तो एस एन वन रिएक्शन कराने के लिए पहले क्या होता है, सी सी एल क्लीवेज होगा, सी सी एल क्लीवेज होगा तो आपके पास फिनाइल कटायन आ जाएगा। फिनाइल कटायन क्या होता है, unstable, unstable. Hence S N one reaction can also be not followed, S N one reaction भी नहीं हो सकती है। Last one is your repulsion. बच्चों एराइल हैलाइड्स में जो आपके एराइल रिंग होती है वो इलेक्ट्रॉन रिच होती है ड्यू टू पाई बॉन्ड्स, और न्यूक्लियोफाइल भी इलेक्ट्रॉन रिच होता है, तो इलेक्ट्रॉन रिच कभी भी इलेक्ट्रॉन रिच पे अटैक नहीं करता। That is why you can not, that is you, that aryl halides do not undergo nucleophilic substitution reactions. लेकिन अगर आपने टेम्परेचर बढ़ा दिया या प्रेशर बढ़ा दिया तो रिएक्शन पॉसिबल हो सकती है। रूम टेम्परेचर पे तो नहीं होगी, लेकिन हाई टेम्परेचर पे रिएक्शन पॉसिबल है, जैसे कि आप लोग इस टेबल में देख सकते हैं। Replacement by hydroxyl group, this is your chlorobenzene and you have treated with NaOH, NaOH means OH minus attack करेगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे टेम्परेचर देखो 623 केल्विन, 300 एटीएम प्रेशर। अगर आपने इतना टेम्परेचर और इतना प्रेशर लगा दिया then you can prepare phenol by this method. This is hydrolysis of chlorobenzene. Question अगर आएगा, do the hydrolysis of chlorobenzene, then you need to mention the temperature as well as pressure. अब सेकेंड केस में देखते हैं। अब यहाँ पे हुआ है बेटा नाइट्रो ग्रुप लग गया है, नाइट्रो ग्रुप में लगा है तो आपकी जो कंडीशन है थोड़ी सी माइल्ड हो गई है। यहाँ टेम्परेचर ज़्यादा था, यहाँ टेम्परेचर 443 केल्विन है एंड नो प्रेशर, प्रेशर नहीं लगाया गया। इसका मतलब एन ओ टू का कोई ना कोई इफेक्ट जरूर है। नेक्स्ट दो एन ओ टू ग्रुप लगा दिए गए, टेम्परेचर कितना है 368 केल्विन और लो टेम्परेचर पर रिएक्शन हो गई है। और लास्ट में देखें एन ओ टू तीन ग्रुप लगे हुए हैं, तीन ग्रुप लगे हुए हैं, that means यहाँ पे वार्म वाटर के प्रेजेंस में ही रिएक्शन हो गई है। That means what is the effect of N O two group on benzene ring?
on benzene ring. और किया क्या इसने, इसने रिएक्टिविटी बढ़ा दी है। Reactivity increases when NO2 group is attached to your benzene ring. तो बच्चों NO2 group होता है एक इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप। क्या होता है? Electron withdrawing group. आपकी जो बेंजीन रिंग थी ये इलेक्ट्रॉन रिच थी। क्या थी? Electron rich. NO2 group है इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग, ये क्या करेगा? इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ पुल करेगा। पुल करेगा तो इसकी इलेक्ट्रॉन की रिचनेस डिक्रीज करेगी। इलेक्ट्रॉन की रिचनेस डिक्रीज करेगी तो न्यूक्लियोफाइल जो कि इलेक्ट्रॉन रिच है वो इजीली इस पर अटैक कर सकता है। So due to electron withdrawing group, that is NO2 group, which increases the reactivity of haloarenes, and thus nucleophile can easily attack on this carbon at this, uh, CCl bond and break that bond, resulting in formation of COH bond. बात समझ में आ गई है। रेजोनेंस की बात करें तो अगर आप रेजोनेटिव स्ट्रक्चर यहाँ देखें तो नेगेटिव चार्ज जो कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है वो ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे ज़्यादा है। ये ऑर्थो पोजीशन है और ये आपकी है पैरा पोजीशन। ऑर्थो पैरा पे अगर नेगेटिव चार्ज आता है तो NO2 group बहुत ईजिली इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ पुल कर सकता है, बिकॉज इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जहाँ ज़्यादा होगी NO2 group जो कि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है वो उसको ईजिली से पुल करेगा। ठीक है, that is why you can prepare phenol by using NO2 group as a electron withdrawing group. Next is electrophilic substitution reactions. आपके जो, आपके जो हेलोअरीन्स होते हैं ये जनरली इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस देते हैं। इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन का मतलब क्या है? इलेक्ट्रोफिलिक मतलब यहाँ पे एक इलेक्ट्रोफाइल होगा, इलेक्ट्रोफाइल होगा, वो क्या करेगा? सब्स्टिट्यूशन करेगा और क्या बना देगा? आपके डिफरेंट प्रोडक्ट्स बना देंगे। जैसे कि पहली रिएक्शन है हेलोजिनेशन रिएक्शन। हेलोजिनेशन रिएक्शन क्या होती है? हेलोजन का addition, addition of, addition of halogen, ठीक है, हेलोजन का एडिशन किस पोजीशन पे? At ortho and para position. Why? Because Cl is ortho para directing. Cl एक ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप है, ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप है, which directs the incoming electrophile towards the ortho and para position. तो ध्यान दें, this one is your ortho position, this is meta, this is para. तो जो Cl है वो क्या करेगा? Cl, Cl का बॉन्ड है और यहाँ पे हमने लिया है FeCl3। FeCl3 बेटा एक ल्यूइस एसिड होता है जो कि क्या करता है? इलेक्ट्रोफाइल बनाता है। तो AlCl3 हमने लिया। अच्छा, इसकी मैकेनिज्म बता देते हैं। आपके पास है Cl और ये रहा Cl। AlCl3 Lewis acid है, AlCl Cl। एल्यूमिनियम का बेटा ऑक्टेट पूरा नहीं है, इसने कितने लग, कितने बॉन्ड बनाए? तीन बॉन्ड, मतलब कितने इलेक्ट्रॉन्स? छह इलेक्ट्रॉन्स। इसे क्या करना है? एक क्लोरो चाहिए, तो क्या करेगा? Cl के पास जाएगा और बोलेगा मुझे क्लोरो दो, तो ये क्या करेगा? इसका क्लोरो लेकर चला जाएगा। अब AlCl4 माइनस यहाँ से निकल गया, AlCl4 माइनस. क्लोरो ने क्या किया? अपना इलेक्ट्रॉन तो ले गया, इसका भी इलेक्ट्रॉन ले गया, तो Cl के ऊपर आ जाएगा positive charge. Positive charge, this is the electrophile, और यही इलेक्ट्रोफाइल लग जाता है बेटा ऑर्थो और पैरा पोजीशन में, बिकॉज इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जो कि हमने प्रीवियस स्लाइड में पढ़ी थी, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ऑर्थो पोजीशन और पैरा पोजीशन पे ज़्यादा होता है। ये ऑर्थो पोजीशन, ये पैरा पोजीशन, इसीलिए Cl कहाँ लगा हुआ है, Cl लगा है एक ortho position, this is ortho and this is para. Major minor product की बात करें तो para product is more major because यहाँ पे दोनों ग्रुप्स ऑपोजिट लगे हैं, एक Cl ऊपर लगा है, एक Cl नीचे लगा है, तो स्टेरिक हिंड्रेंस यहाँ पे सबसे कम है, that is why this product is major product. Next is nitration. कुछ नहीं करना है बच्चों, ऑर्थो पैरा पे NO2 ग्रुप लगा दो, बिकॉज NO2 ग्रुप इलेक्ट्रोफाइल है। जब आप यूज करेंगे कंसंट्रेटेड HNO3 और कंसंट्रेटेड H2SO4, नाइट्रो ग्रुप के ऑर्थो पे लगा दो, नाइट्रो ग्रुप पैरा पे लगा दो। Next reaction is your sulphonation. Sulphonation में जो इलेक्ट्रोफाइल है वो है SO3। SO3 ग्रुप जाएगा और कहाँ लगेगा, ऑर्थो पोजीशन और पैरा पोजीशन पे। तो पहले जो इसकी नेगेटिव चार्ज होता है that is this one Cl plus negative charge attack करता है SO3 के ऊपर, SO3 पे अटैक करेगा, ये बॉन्ड ब्रेक करेगा, बना देगा ये, ये benzene ring, S O O O minus, O minus H plus को लेता है और बना देगा SO3H, ठीक है, SO3H, ठीक है। तो आपका प्रोडक्ट क्या बना, ये मेजर प्रोडक्ट और ये रहा आपका माइनर प्रोडक्ट। इलेक्ट्रोफाइल यहाँ पे क्या होगा, याद रखना बेटा, SO3 होता है, ठीक है। Next is Friedel Craft reaction. Friedel Craft reaction दो टाइप्स की होती है। First is Friedel Craft, Friedel Craft alkylation, Friedel Craft alkylation. Friedel Craft alkylation में हम क्या यूज करते हैं, C S three C L use करते हैं। और दूसरी होती है Friedel Craft acylation, Friedel Craft acylation, इसमें यूज करते हैं C S three C O C L, ठीक है। रिएक्शन बहुत ही आसान है, करना क्या है, A L C L three और सी एल दे रखा है, यहाँ से आप A L C L three और सी एल को निकाल दो, सी एस थ्री पे आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज, इस पॉजिटिव चार्ज को ऑर्थो और पैरा पे लगा दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। सी एस थ्री एक यहाँ पे लगा हुआ है ऑर्थो पोजिशन पे और दूसरा लगा हुआ है पैरा पोजिशन पे, ठीक है। Next C S three C O C L को एडिशन करना है, तो क्या करना है, सी सी एल को हटाना है, A L C L three के साथ लगा देना, और बचेगा क्या, C A, C O C S three बचा हुआ है, सी ओ पे प्लस और सी ओ जो है लग जाएगा ऑर्थो पोजिशन और पैरा पोजिशन पे, ठीक है। तो ये आपका जो मेजर प्रोडक्ट है वो है four chloro acetophenone, that is a major product because they are anti to each other, एक दूसरे से दूर है, हिंड्रेंस बहुत ही कम है, जबकि यहाँ पे हिंड्रेंस क्या है, बहुत ही ज़्यादा है। That is why para product are major products and ortho products are minor products. यहीं बच्चों हमारा ये चैप्टर एंड होता है। नेक्स्ट टॉपिक में हम लेकर आएंगे अपना नया चैप्टर जो कि नेक्स्ट टॉपिक है, that is alcohol, phenol and ethers, ठीक है। Thank you to all of you and have a nice day.